हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मैं नरेंद्र कुमार, स्वागत है दोस्तों हमारे ONLINESTUDY यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आपको पता है कि CTET में पर्यावरण के प्रश्न पूछे जाते हैं, जो फिलहाल एक से पाँच तक यहाँ पे लिखा है, लेकिन आपके क्वेश्चन जो बनते हैं तीन से पाँच तक ही बनते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में हम लोग पाँच से और तीन तक के सारे कक्षा के नोट्स यहाँ पे सॉल्व करेंगे और सारे वीडियो में दोस्तों एकदम पूरी वीडियो में आपको सारे पर्यावरण के निचोड़ आपको दिए जाएंगे। और दोस्तों ये पर्यावरण के नोट्स हैंड राइटिंग नोट्स हैं, पूरे अध्याय को पढ़ करके एनालिसिस करके जहाँ से क्वेश्चन बनते हैं प्रीवियस ईयर से सारे क्वेश्चन को देखा गया और जितने सारे ncert के क्वेश्चन हैं इसको इसमें शामिल किया गया, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। तो ये वीडियो दोस्तों लंबी होगी, आप लास्ट तक देखिए, पक्का यहाँ से आपके पंद्रह नंबर क्लियर हो जाएंगे। तो चलिए दोस्तों ncert का हम लोग यहाँ पे स्टार्ट करेंगे। पहले दोस्तों हम लोग पाँच के अध्याय को स्टार्ट करेंगे, सॉरी पाँच कक्षा को स्टार्ट करेंगे और एक एक अध्याय में देखेंगे कौन कौन से क्वेश्चन बनते हैं। तो दोस्तों वीडियो लास्ट तक देखिएगा, आपके एग्जाम के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो चलिए दोस्तों क्लास फाइव का यहाँ पे लेसन वन हम लोग देखेंगे और लेसन वन है कैसे पहचाना चींटी ने दोस्त को। तो चलिए दोस्तों इसमें देखते हैं हम लोग इस अध्याय से कितने सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं। तो आपको बता दें कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पाँच से, तीन से और चार से ही बनते हैं। तो इसमें कुछ ऐसे अध्याय हैं जिसमें बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं, तो वैसे आपको सारा इसमें मिल जाएगा। तो चलिए लेसन वन हम लोग स्टार्ट करेंगे, कैसे पहचाना चींटी ने दोस्त को। तो दोस्तों मैंने पहले ही बताया कि वीडियो लॉन्ग होगा, तो आप लास्ट तक देखिएगा। ये पूरा निचोड़ है ncert का, अगर एक बार पढ़ लेते हैं तो आपको एग्जाम में थोड़ी भी दिक्कत नहीं होगी। चलिए देखते हैं। अब देखिए रेशम का कीड़ा अपने मादा को कई किलोमीटर दूर से ही पहचान लेता है। ये फैक्ट है दोस्तों, ये आपका इस अध्याय में बताया गया है हाईलाइटेड करके कि रेशम का कीड़ा अपने मादा को कई किलोमीटर दूर से पहचान लेता है। अगर देखिए मच्छर हमें शरीर की गंध, खासकर पैरों के तलवे तथा शरीर की गर्मी से हमें पहचान लेते हैं। देखिए आप भी सोच रहे होंगे, कभी-कभी आप भी परेशान होते होंगे कि हम लोग सोए रहते हैं तब भी मच्छर इतना दूर से भी हम लोगों को देख करके या पता ना कैसे आके काट लेते हैं। तो वो क्या करते हैं, हमारी गर्मी से और तलवे और शरीर की गर्मी से हमें पहचान लेते हैं। अब देखिए ये है तीसरा, एक कुत्ता दूसरे कुत्ते के मल मूत्र से जान लेता है कि कुत्ता दूसरे इलाके का है। यह रहा। और दोस्तों ये भी वाला भी क्वेश्चन बनता है, ज़्यादातर पक्षियों की आंखें उनके सर के दोनों तरफ होती हैं, वे पक्षी एक समय में दो अलग-अलग चीज़ों पर नज़र डाल लेते हैं। तो इसमें क्वेश्चन दोस्तों बन सकता है कि ज़्यादातर पक्षी हैं, उनके सर के दोनों तरफ आंखें होती हैं, वे पक्षी क्या कर सकते हैं? तो दो अलग अलग चीज़ों पर नज़र डाल लेते हैं, अगर सर के दोनों तरफ उनका आँख होता है तब। अब चलिए, ज़्यादातर पक्षियों की आंखों की पुतली घूम नहीं सकती तो वे अपनी गर्दन घुमाकर ही आसपास देखते हैं। तो जिनकी पुतली घूम नहीं सकती ना, वो क्या करते हैं, ज़्यादा अपनी गर्दन घुमाकर आसपास देखते हैं, जैसे उल्लू वगैरह आप देख सकते हैं। फिर है चील, बाज और गिद्ध जैसे पंछी। सॉरी यहाँ पे थोड़ा सा टाइपिंग में कहीं दिक्कत होगी तो उसको आप लोग इग्नोर करिएगा। हमसे चार गुना ज़्यादा दूर से देख पाते हैं, जो हमें दो मीटर की दूरी से दिखाई देती है वह चील, बाज और गिद्ध को आठ मीटर की ही दूरी से देख लेते हैं। तो ये वाला भी दोस्तों फैक्ट है, ये क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है तो इसको आप लोग ध्यान रखेंगे। और जितने सारे यहाँ पे हम लोग क्वेश्चन हैं सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं। और इन क्वेश्चन का दोस्तों ये क्लास फाइव का और क्लास फोर का और क्लास थ्री का आपको पीडीएफ भी मिल जाएगा, आप पीडीएफ को रिवीजन भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले मेरी रिक्वेस्ट है कि आप पूरी वीडियो देखें, उसके बाद आपको सारा समझ में आ जाएगा। अब देखिए, दिन में जागने वाले जानवर कुछ रंग देख पाते हैं, लेकिन केवल रात में जागने वाले जानवर को हर चीज़ काली और सफ़ेद दिखाई देती है। तो देखिए, जो जानवर क्या करते हैं, दिन में जागते हैं तो वो कुछ रंगों को देख लेते हैं, लेकिन अगर जो रात को जागते हैं वो क्या करते हैं, काली और सफ़ेद ही दिखाई देती है उनको वस्तु। जैसे उल्लू, उल्लू केवल रात में जगता है तो इसलिए उसको सारी वस्तुएं सफ़ेद और काली दिखाई देती हैं। अब देखिए, सांप के कान नहीं होते हैं, वे ज़मीन पर हुए कंपन को सुन पाता है। कभी आपने देखा होगा, आप जाते हैं और थोड़ी सी भी कंपन होती है तो सांप उधर से ज़्यादा तेज़ निकल जाता है, क्योंकि उसको कंपन बहुत ज़्यादा तेज़ सुनाई देती है और उसके कान नहीं होते हैं। जंगल में ऊंचे पेड़ पर बैठा लंगूर पास आती मुसीबत जैसे शेर, चीता को देखकर एक खास आवाज़ निकालकर अपने साथियों को संदेश देता है। देखिए, जंगल में पेड़ पर बैठा अगर लंगूर है और उसको लगता है कि मुसीबत आ गई है, तो जैसे मुसीबत उसके लिए शेर हो सकता है, चीता हो सकता है या और जानवर हो सकते हैं, तो उनको देखकर क्या करते हैं वो लोग एक खास आवाज़ निकाल लेते हैं जिससे उनके साथियों को पता चल जाता है और वो लोग बच जाते हैं। और देखिए, मछली भी खतरे की जानकारी देती है, और कैसे देती है, वो बिजली तरंगों से देती है। इस वाले क्वेश्चन में ये बोल रहा है। अब देखिए, सन 2004 में एक सुनामी आई थी, उसके पहले कुछ अजीब व्यवहार कर रहे थे। कौन? कुछ जानवर थे जो कि अजीब व्यवहार करने लगे, जिससे अंडमान की एक खास आदिवासी जाति समझ गई। इस प्रकार इस जाति लोग जाति के लोग सुनामी से बच गए। तो इस अध्याय में यही सारे क्वेश्चन यहाँ पे बन रहे थे, आप देख लिए। और इसमें एक और ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, ये पाँच का पहले अध्याय से ही बहुत ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं। सथाल, सथाल ये भालू जैसे दिखाई देते हैं। देखिए इस पे क्वेश्चन तो मैं बता दूं, ये सारे जो क्वेश्चन है ना, ये किसी न किसी सेट में किसी न किसी ईयर में ज़रूर पूछे जाते हैं और हर साल ही मान लीजिए तो यहाँ से क्वेश्चन आ ही जाते हैं। तो इस वाले क्वेश्चन को आप लोग बहुत ध्यान से देखिएगा। सथाल जो होते हैं भालू जैसे दिखते हैं। ये दिन के सत्रह घंटे पेड़ पर उल्टे लटके रहते हैं। बता दीजिए सत्रह घंटे बहुत होते हैं भाई, सत्रह घंटे तक वो लोग लटके रहते हैं और बहुत आलसी भी होती हैं। और ये उसी पेड़ के पत्ते को खाकर पलते हैं। चालीस वर्षों में के अपने जीवन में ये केवल आठ पेड़ों पर घूमने की तकलीफ उठाते हैं। अब देख लीजिए चालीस वर्ष तक इनकी आयु होती है। यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकते हैं कि सथाल की आयु कितनी होती है, तो चालीस वर्ष होती है और आठ ही पेड़ पे घूमते हैं। क्या करते हैं, आठ पेड़ पे ही घूमते हैं। ये एक सप्ताह में एक बार पेड़ से शौच के लिए नीचे उतरते हैं। अब देखिए क्या करते हैं, वो नीचे उतरते हैं एक हफ्ते बाद, वो भी किस लिए, शौच करने के लिए। और बहुत ही आलसी प्राणी है समझ लीजिए। अब ये देखिए बाघ के बारे में कुछ दिया गया है, तो बाघ के बारे में भी हैशटैग कर लीजिएगा क्योंकि यहाँ से भी ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब देखिए ये वीडियो भाई एक घंटे या उससे ज़्यादा भी होगी क्योंकि हम लोग हर एक पॉइंट को डिस्कस करते हुए चलेंगे। तो अगर आपको वाकई पंद्रह नंबर लेना है तो वीडियोज़ को लास्ट तक देखिएगा, तभी आपको फ़ायदा मिलेगा। अब बाघ के बारे में देखते हैं। अंधेरे में हमसे छः गुना ज़्यादा तेज़ देख सकते हैं। अब देखिए अगर आप बाघ से बचना भी चाहें तो नहीं बच बच पाएंगे क्योंकि अंधेरे में हमसे क्या छः गुना तेज़ देख पाते हैं। अब देखिए बाघ की मूछें हवा में हुए कंपन को भाप लेते हैं और उसे शिकार की बिल्कुल सही स्थिति का पता चल जाता है। उन्हें उससे उन्हें अंधेरा में रास्ता ढूंढने में भी मदद मिलती है। तो देखिए जो बाघ की मूछें होती है ना, वो हवा से हिले हुए कंपन और किसी शिकार के द्वारा हिले हुए झाड़ियों को वो लोग अंतर कर लेते हैं और वो जो उनकी मूछें होती हैं उनसे वो लोग अंधेरे में रास्ता भी ढूंढ लेते हैं। देखिए बाघ का गुर्राना हम लोग तीन किलोमीटर तक सुना जाता है, सुना जा सकता है। अगर मान लीजिए आपके घर के नज़दीक कोई जंगल हो, बड़ा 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 घना, अगर आप जंगल के एरिया से हैं तो अगर तीन किलोमीटर अंदर में है तो बाघ अगर गुर्राएगा तो आपको तीन किलोमीटर दूर तक सुनाई दे देगा। ये बाघ की खासियत है। अब देखिए बाघ अपने इलाके में मूत्र करके अपनी गंध को छोड़ते जाते हैं। एक बाघ दूसरे बाघ के मूत्र से गंध को झट से पहचान लेता है, तो ये भी इनकी खासियत है। अब बाघ हवा से पत्ते के हिलने और शिकार में के झाड़ियों के हिलने की आवाज़ में अंतर कर लेता है। ये मैं अभी ऊपर बता चुका हूँ कि अगर शिकार झाड़ी को हिला रहा है कि हवा से झाड़ी हिल रही है, ये उनके अंतर को समझ लेते हैं। अब देखिए बाघ के कान बाहर की आवाज़ को इकट्ठा करने के लिए अलग-अलग दिशाओं में बहुत ज़्यादा घूम भी जाते हैं। अब देखिए बाघ के जो कान होते हैं ना, वो अलग-अलग दिशाओं से आवाज़ को इकट्ठा करने के लिए अपने कान को बहुत तेज़ घुमा भी देते हैं। कभी-कभी आपने डिस्कवरी पे देखा होगा, तो इस तरह की हरकतें आपको देखने को मिली होंगी। अब देखिए जिम कार्बेट पार्क जो है कहाँ पे है, उत्तराखंड में है। तो ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जिम कार्बेट पार्क कहाँ पे स्थित है, तो उत्तराखंड में स्थित है।
और घना पक्षी विहार या भरतपुर पक्षी विहार ये कहाँ पे है दोस्तों? राजस्थान में है। और राजस्थान के कहाँ पे स्थित है? भरतपुर में स्थित है। तो देखिए ये दो तरह से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। घना पक्षी विहार कहाँ है? राजस्थान में है। कहाँ पे है? भरतपुर में। और इसको भरतपुर पक्षी विहार के नाम से भी जाना जाता है। तो ये रहा दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन लेसन वन से आप देख सकते हैं इतने सारे क्वेश्चन थे बाघ से, स्थल से और रेशम के कीड़े से। तो इस तरह के क्वेश्चन दोस्तों बनते हैं। मैं एकदम दावे के साथ कहता हूँ कि अगर आप ये सारी ncert का निचोड़ देख लेते हैं तो आपको दावा करते हैं कि आप पंद्रह नंबर किसी तरह लेके जाएंगे, क्योंकि आपको पता है कि ncert से पंद्रह नंबर आते हैं। अगर आप पहली बार दे रहे हैं तो आपको पता कर लेना चाहिए, लेकिन मैं, मुझे पता है कि यहाँ से सारे पंद्रह क्वेश्चन आते हैं। अब चलिए लेसन टू से हम लोग स्टार्ट करेंगे। लेसन टू का इसमें है कहानी सपेरों की। तो इस समय दोस्तों एक सफेरे की कहानी है और उस सफेरे की कहानी से जितने सारे क्वेश्चन हैं उसको इसमें शामिल किया गया है। तो अगर आप कहानी पढ़ेंगे तो वो आपके लिए मैं रिकमेंड करूंगा कि अगर आप कहानी पढ़ भी लेते हैं तो उसके लिए भी बहुत अच्छी है, लेकिन अगर ज़्यादा टाइम न हो, न हो तो इस नोट्स को आप ज़रूर देख लें। अब देखिए नाग गुम्फन क्या होती है। तो देखिए नाग गुम्फन एक डिज़ाइन है, रंगोली है, कढ़ाई है, जो दीवारों को सजाने के लिए सौराष्ट्र, गुजरात और दक्षिण भारत में प्रयोग किया जाता है। अब देखिए दोस्तों कभी कभी क्वेश्चन पूछा जाता है सौराष्ट्र कहाँ पे है, तो वो कहाँ पड़ेगा? गुजरात में। अब देखिए बीन, तुम्बा, खंजरी और ढोल को छोड़कर सभी लौकी से बनाए जाते हैं। तो ये बीन, तुम्बा, खंजरी और ढोल छोड़कर सभी सूखी लौकी से बनाए जाते हैं। अब कालबेलिया सपेरों का नाच है, नाच का एक क्रिया है। तो कभी-कभी एग्जाम में पूछ देता है कालबेलिया क्या है, तो कालबेलिया सपेरों के एक नाच की क्रिया है। सांप और केचुआ किसान के मित्र होते हैं। अब कैसे मित्र होते हैं भाई? सांप जो होते हैं छोटे-छोटे जीवों जैसे चूहा वगैरह को खा जाते हैं, और केचुआ क्या करते हैं, मिट्टी को भुरभुरा बना करके उपजाऊ बनाते हैं। तो इसलिए क्या करते हैं, ये किसान के मित्र हैं। अब देखिए ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे आपको मिलेगा। हमारे देश में चार तरह के जहरीले सांप पाए जाते हैं, और वो कौन-कौन से सांप हैं भैया? पहला है कोबरा, जिसे हम लोग नाग कहते हैं, एक है कैरायत, एक है दुबोइया और एक है अफाई। तो इस चार तरह के सांप हमारे भारत में पाए जाते हैं जो कि बहुत ही जहरीले होते हैं। कोबरा, करायत, दुबोइया और अफाई, ये आप लोग याद रखेंगे। यहाँ से क्वेश्चन बन जा, बने जा सकते हैं या बनते ही हैं, मैं बता दूं कि बनते ही यहाँ से क्वेश्चन। अब चलते हैं लेसन नंबर थ्री में। तो ये सीटेट के लिए इन्वायरमेंट नोट्स है क्लास फाइव का, और ये लेसन थ्री हम लोग देखेंगे चखने से पचने तक। अब देखिए भैया चखने से पचने तक कितना खा के पचाते हैं, अब देखते हैं इसमें क्या क्या है और कहाँ कहाँ से क्वेश्चन बनते हैं, इसको हम लोग इसमें देखेंगे।
अब चलिए, ग्लूकोज चढ़ाए, चढ़ाने से बिना खाए पिए जल्दी ताकत मिल जाती है। तो अगर क्वेश्चन में आपसे पूछ लिया जाए कि निम्न विकल्पों में से क्या खा के आपको जल्दी ताकत मिल जाती है, तो जैसे आपको आ जाए सेब, संतरा, आम और ग्लूकोज, तो इस तरह का क्वेश्चन में हम लोग क्या करेंगे, ग्लूकोज करेंगे, क्योंकि ग्लूकोज से हमको ज़्यादा एनर्जी मिलती है। देखिए, उल्टी या दस्त होने पर नमक चीनी का घोल देना चाहिए, ये भी क्वेश्चन बनते हैं। अगर आपको उल्टी होती है तो आपके लिए भी काम आएगा। दस्त होने पर नमक और चीनी का घोल ले लीजिए, आपकी दस्त रुकी, रुक सकती है। हमारे पेट के अंदर थर्टी डिग्री सेल्सियस का तापमान होता है। अब देखिए, कभी-कभी आपसे पूछा जा सकता है और एग्ज़ाम में भी पूछा जाता है कि हमारे पेट के अंदर कितने डिग्री का तापमान होता है, तो थर्टी डिग्री। अब देखिए, काला हांडी ज़िला कहाँ पे है दोस्तों, तो ये है उड़ीसा। यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं, क्योंकि मिलान वाले आ जाते हैं कि निम्न में से मिलान करिए, तो काला हांडी पूछ देगा, सौराष्ट्र दे देगा और आपको दे देगा मल्लापुरम, या बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन हैं जो कि दे देंगे। तो यहाँ से आपके एक क्वेश्चन बन जाएगा कि काली हांड, काला हांडी जिला कहाँ पे है, तो आप क्या करेंगे, उड़ीसा में करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे लेसन तीन का भी खत्म हो गया। अब चलते हैं चार लेसन, खाए आम बारहों महीने। तो देखिए, खाए आम बारहों महीने, इसको, इससे जितने सारे क्वेश्चन बनते हैं इसको देखेंगे। तो इसमें दोस्तों कुछ क्वेश्चन कन्फ्यूज़न भी होंगे तो उसको आप देख लीजिएगा, लेकिन यहाँ तक कि ज़्यादा ध्यान रखा गया है टाइपिंग करते हुए भी और हैंड राइटिंग नोट्स बनाते हुए भी कि जो कमियाँ हैं उनको दूर की जाए। लेकिन अगर फिर भी कोई गलती हो जाती है तो आप लोग मैनेज कर लीजिएगा, उसको अगले वीडियोज़ में सुधारने का प्रयास किया जाएगा। चलिए यहाँ से खाए आम बारहों महीने से कितने क्वेश्चन बनते हैं इसको हम लोग देखते हैं। देखिए, खाने वाली घरेलू वस्तुओं को एक या दो दिन तक खराब होने से बचाने के लिए घरेलू उपाय। अगर देखिए आपके घर में कोई वस्तु है, उसे आप एक या दो दिन तक बचा कर रखना चाहते हैं तो ये उपाय करके आप उनको बचा सकते हैं। तो चलिए देखते हैं, दूध को आप कैसे एक दे, दो, दो दिन तक बचा सकते हैं। एक कटोरे में डालकर पानी के बर्तन में रखते हैं। अगर देखिए एक कटोरे में रख करके अगर पानी के बर्तन में अगर आप दूध को रख देते हैं तो वो दूध एक से दो दिन तक ख़राब नहीं होगा। वाकई अगर आपको बचाना है तो आप फ्रिज वगैरह का इस्तेमाल कर सकते हैं, बट ये घरेलू उपाय है। अब देखिए, पके हुए चावल गीले कपड़े में लपेट कर रख सकते हैं आप, इससे आप उसको बचा सकते हैं। हरा धनिया उबाल कर रख सकते हैं, उबाल कर उसको छोटा-छोटा काट कर आप रख सकते हैं। प्याज लहसुन खुले में रखते हैं और नमी से बचा कर रखते हैं, तो ये भी ध्यान रखेंगे। अगर प्याज और लहसुन अगर आप घर में रखते हैं तो उसको बचा के रखने का उपाय है, आप उसे खुले में रखेंगे और नमी से बचा कर रखेंगे। ये क्वेश्चन यहाँ से बनता है।
अब देखिए अत्रेपुरम कहाँ पे स्थित है? अत्रेपुरम अगर आपसे पूछा जाए कि अत्रेपुरम कहाँ स्थित है तो अत्रेपुरम आपका आंध्र प्रदेश में स्थित है। अब इस अध्याय में दोस्तों मामड़ी टांड्रा के बारे में बात की गई है। तो मामड़ी तांद्रा आपका एक आम पापड़ है जो आम से बनाया जाता है, जिसे हम लोग आम का मुरब्बा भी कह सकते हैं। तो उसको हम लोग क्या करते हैं, आंध्र प्रदेश में साउथ में उसे हम लोग मामड़ी मामड़ी तांद्रा बोलते हैं, जो किससे बनाया जाता है, आम से बनाया जाता है। अचार रखने वाले बर्तनों को नमी दूर करने के लिए उसे धूप में सुखाया जाता है। अब ये पूछ सकता है कि कांच के बर्तन को धूप में क्यों रखा जाता है, तो उसके नमी को सुखाने के लिए, क्योंकि आपके अचार में फंगस वगैरह न लगे, तो इसके लिए उसको सुखाया जाता है। पुणे से कोलकाता जाने के दो दिन का समय लगता है। अगर क्वेश्चन में आपसे पूछा लिया जाता है कि पुणे से कोलकाता जाने में कितना टाइम लगता है, तो वो लगता है दो दिन का। इस अध्याय में इसके बारे में बात की गई है। अब देखिए आम को पूरे साल तक चना चलाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, पापड़ बनाते हैं, जैसा कि आपने देखा आम पापड़। उसके बाद चटनी भी बना कर रख सकते हैं, अचार भी बना के रख सकते हैं और टाफ़ी और रस भी बना के रखा जा सकता है। और देखिए रस की बात करें तो हम लोग मैंगो फ्रूटी वगैरह पीते हैं, तो वो सारी चीज़ें क्या है, आम को बचा कर रखा जाता है, तो वो संरक्षण की विधियाँ हैं। अब देखिए आम पापड़ को आंध्र प्रदेश में क्या बोलते हैं, मामड़ी तांद्रा बोलते हैं। याद रखिएगा कि अगर क्वेश्चन आपसे पूछा जाए कि मामड़ी तांद्रा किसे कहते हैं, तो आम पापड़ को कहते हैं। किस प्रदेश के लोग बोलते हैं, तो आंध्र प्रदेश। यहाँ पे आपका क्वेश्चन ये हो जाएगा। अब आते हैं दोस्तों हम लोग क्लास फाइव में, और क्लास फाइव का और लेसन फाइव यानी क्लास फाइव में लेसन फाइव है आपका बीस बीस बीस। और देखिए दोस्तों इसमें बीज के बारे में बात की गई है, तो इसमें बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं। हैश टैग लगा लीजिएगा इस अध्याय को। मैं आपको बता दूं कि ये पांच के ना जितने सारे प्रश्न बनेंगे, जितने सारे प्रश्न बनेंगे वो सारे प्रश्न आए हुए हैं और एग्जैक्ट इसी तरह पूछे जाते हैं। कई क्वेश्चन को कंबाइन कर दिया जाता है और आपसे पूछ लिया जाता है। तो चलिए इसमें देखते हैं हम लोग बीस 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 में कौन कौन से क्वेश्चन बनते हैं। अब देखिए भीगे चनों को अंकुरित करने के लिए गीले कपड़े में लपेट कर टांगें। अगर आपको चना, मान लीजिए आपको चना क्या करना है, अंकुरित करना है, तो आप उसको भीगे कपड़े में लपेट लीजिए, वो एक या दो दिन में अंकुरित हो जाएगा या दिन भर में भी अंकुरित हो सकता है, वो कंडीशन है। अब देखिए ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये हैशटैग जैसे कि मैंने रेड में लगाया निफेंथिनीस, और ये जो कि आपका पौधा होता है और इसके बारे में हर साल क्वेश्चन पूछे जाते हैं।
और यहाँ से इस बार भी क्वेश्चन आप लगा सकते हैं अंदाज़ा कि यहाँ से पूछे जा सकते हैं। तो चलिए निफेंथीस पे देखते हैं। यह चूहों, मेढकों, कीड़ों, मकोड़ों और छोटे जीवों का शिकार करते हैं। ये हर एक पॉइंट आपको याद रखना पड़ेगा, नहीं तो थोड़ा सा भी अगर इसमें अगर आप गलती कर देंगे तो ये क्वेश्चन आपका गलत हो जाएगा। यह क्या करता है, चूहों को, मेढकों को, कीड़ों को, मकोड़ों को और छोटों जीवों का शिकार करता है। और ये देखिए कहाँ कहाँ पाया जाता है, ऑस्ट्रेलिया में, इंडोनेशिया में और भारत के मेघालय राज्य में पाया जाता है। कहाँ पे पाया जाता है दोस्तों? मेघालय राज्य में। इसका आकार लंबे घड़े के आकार का होता है। तो देखिए इस तरह का कुछ होता है और इसका मुख जो है ना पत्तियों से ढका होता है, घड़ा के आकार का होता है। ये ये घड़े के आकार का होता है, यहाँ तक हमने देख लिया। घड़े से खास खुशबू निकलती है जिसकी वजह से कीड़े खींचे चले आते हैं। यह पौधा वहाँ पाया जाता है जहाँ नाइट्रोजन की कमी होती है। और एक पॉइंट मुझसे दोस्तों यहाँ पे छूट गया है, इसका मुख जो होता है ना घड़े का, वो पत्तों से ढका होता है। किससे? पत्तों से। तो ये पॉइंट आप लोग बढ़ा लेंगे अगर नोट्स बनाएंगे तो, ये आप लोग याद रखेंगे। ये हो गया निफेंथ्रीस से। अब चलते हैं बेलक्रो क्या होता है, बेलक्रो, बेलक्रो के बारे में आप देखते हैं। देखेंगे दोस्तों, अगर आप बचपन में जूते वगैरह आप पहने होंगे तो आपको चरमर की एक मिलती होगी सटाने के लिए, जो हम लोग इस समय फीता बांधते हैं, तो उस समय हम लोग को मिलता था चरमर करने वाला, तो बहुत ही मज़ा भी आता था और अच्छे भी लगते थे हम लोग को चरमर करने पे। तो वो होता है दोस्तों वेलक्रो। अब देखिए क्या होता है वेलक्रो, बस्ते, कपड़े और जूते में इस्तेमाल किया जाता है जो आपस में चिपक जाते हैं, तो वो क्या होते हैं आपके वेलक्रो, जैसे कि बैग वगैरह में भी इस्तेमाल किए जाते हैं। और उनको खोलने पर दोस्तों चरमर की आवाज़ भी आती है, ये आपको पता है। अब देखिए वेलक्रो का आविष्कार किसने किया था? 1948 में स्विट्जरलैंड के जॉर्ज मेरेस्टल ने किया था। किसने किया था? जॉर्ज मेरेस्टल। ये याद रखेंगे, वेलक्रो का आविष्कार कौन किया था? जॉर्ज मेरेस्टल। तो देखिए पौधे स्वयं ही अपने बीजों को दूर तक छिड़क देते हैं, जैसे सोयाबीन। अगर आप सोयाबीन देखे होंगे तो सोयाबीन के बीज जो होते हैं ना अपने से दूर तक छिटक जाते हैं। अगर आपका पौधा है तो बीज जो है दूर तक छिटक जाती है, तो ये स्वयं अपने बीजों को छिड़क देते हैं। कौन सबसे ज़्यादा छिड़कता है? सोयाबीन। अब ये वाला भी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मिर्ची हमारे देश में पुर्तगाल देश के व्यापारी कहाँ से लेके आते हैं? दक्षिण अमेरिका से लेके आते हैं। तो ये याद रखेंगे, अगर क्वेश्चन में अगर उत्तरी अमेरिका दे देता है तो वो क्या होगा दोस्तों, गलत हो जाएगा। अगर आपसे पूछा जाए मिर्च कहाँ से आई है तो वो आई है दक्षिण अमेरिका यानी साउथ अमेरिका से।
ये आप बात याद रखेंगे, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। और भिंडी काफ़ी अफ्रीका, कहाँ से आए थे? अफ्रीका। भिंडी काफ़ी अफ्रीका, याद रखेंगे, भिंडी और काफ़ी अफ्रीका। अब देखिए फ़ी फ़ी यानी यहाँ पर अगर रिलेटेड करके अगर आप पढ़ना चाहें तो आप देख सकते हैं, मैं थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ यहाँ पे। अगर काफ़ी की बात की जाए तो फ़ी आ रही दोस्तों, यानी अफ्रीका। इस तरह आप रिलेटेड करके पढ़ सकते हैं। भिंडी भी आपकी अफ्रीका से आई। अब गोभी मटर कहाँ से आए थे? तो गोभी मटर यूरोप से आए थे। ये एक कविता है दोस्तों, इसमें इस वाले अध्याय में ना बीज बीज वाले में ये कविता है, गोभी मटर यूरोप से आए, भिंडी आए या काफ़ी अफ्रीका से, इस तरह की कुछ कविता है। तो उस कविता को आप पढ़ेंगे ना तो उसी से निचोड़ करके एक क्वेश्चन को बनाया गया। और चाय दोस्तों कहाँ से है? चाय असम में पाया जाता है। और सोयाबीन चीन, सोयाबीन चीन, इस तरह याद रखेंगे, बीन चीन, बीन चीन, यानी सोयाबीन दोस्तों कहाँ से आया? चीन से आया है, इस तरह का याद रखेंगे। तो ये क्वेश्चन हो गए यहाँ इधर से। अब देखते हैं क्लास फाइव के लेसन सिक्स के नोट्स, बूंद बूंद दरिया दरिया। देखिए समथिंग बाईस या तेईस या चौबीस पच्चीस अध्याय होंगे, किसी अध्याय में क्वेश्चन नहीं भी बने हैं तो देखते चलेंगे, सभी क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। आज पूरा वीडियोस खत्म कर देंगे एनसीईआरटी बेस्ड की जितने सारे क्वेश्चन बनते हैं वन लीनियर में। तो आप लोग पेशेंस बनाए रखिएगा, लास्ट तक वीडियोस को देखिएगा और अपने दोस्तों में शेयर भी करते रहिएगा और मज़े से हम लोग पढ़ेंगे और इस पंद्रह नंबर को हम लोग अच्छे तरीके से लेकर आएंगे। चलिए अब देखते हैं इस वाले अध्याय से क्या बनता है क्वेश्चन। 650 साल पुराना गढ़सीसर तालाब गढ़सी राजा ने जैसलमेर में बनवाया था। तो एक कहानी में ये निचोड़ निकाला गया है कि ये गढ़सीसर तालाब था जिसे साढ़े छः सौ साल पुराना है और जिसको किसने बनाया था? जैसलमेर के राजा ने बनाया था। और उस राजा का क्या नाम था? गढ़सी राजा नाम था। अब अलबरूनी उज्बेकिस्तान से भारत आया था। इसके द्वारा भारत के इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है। ये दोस्तों इस अध्याय में अलबरूनी के बारे में बताया गया है कि ये उज्बेकिस्तान से भारत आया था और भारत के इतिहास के बारे में जानने के लिए आया था और इसकी जानकारी भारत के इतिहास की किताबों से मिलती है। अब देखिए बाबड़ी पूछा जा सकता है, बाबड़ी अर्थ होता क्या है? तो बाबड़ी का अर्थ होता है कुआं या जलाशय, जिसमें प्राचीन समय में या पुराने समय में हम लोग क्या करते थे, पानी को इकट्ठा करने के लिए इस्तेमाल किया जाता था, जिसे हम लोग बाबड़ी कहते थे। और बाबड़ी, तालाब, नौला, धारा ये पुरानी पानी के स्रोत हैं, जिसे हम लोग नौला धारा भी बोल सकते हैं। इसमें हम लोग क्या करते थे, पानी को इकट्ठा करते थे कई साल पहले।
अब देखिए दड़की माई राजस्थान के अलवर ज़िले की थी। इस दड़की माई की कहानी इसमें बताया गया है। तो दड़की माई अगर पूछा जा सकता है कहाँ की थी, तो राजस्थान के अलवर ज़िले की थी। अब देखिए तरुण भारत संघ है, इसके बारे में पूछा जा सकता है। तरुण भारत संघ कहाँ के लिए था, तो ये था राजस्थान के लिए, याद रखेंगे। तरुण भारत संघ राजस्थान के लिए था और ये पानी वगैरह को इकट्ठा करने या तालाबों को साफ सफाई करने के लिए ये संघ बनाया गया था। अब दड़की माई की कहानी चार गांव की कथा से, किताब से ली गई है। अब इसमें ये भी बताया गया कि दड़की माई की जो कहानी है वो कहाँ से ली गई थी, तो चार गांव की एक कथा किताब थी, वहाँ से इस कहानी को लिया गया था। और ncert के सिक्स लेवल में, सॉरी फाइव कक्षा में छठा अध्याय में इसको शामिल किया गया था। अब चलिए लेसन सेवन को देखते हैं, पानी का प्रयोग। इसमें पानी के प्रयोग को देखेंगे। मृत सागर दुनिया का सबसे नमकीन सागर है। अगर पूछा जाए कि सबसे नमकीन सागर यानी सबसे ज़्यादा नमक किस पानी में है, कहाँ के पानी में है, तो मृत सागर में मिलता है। अब देखिए मृत सागर के एक लीटर से तीन सौ ग्राम नमक बनते हैं। ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि आ, कौन मृत सागर के एक लीटर पानी से कितने ग्राम तक आप नमक निकाल सकते हैं, तो वो तीन सौ ग्राम तक आप नमक निकाल सकते हैं। मृत सागर में कोई व्यक्ति डूब नहीं सकता। डांडी यात्रा 1930 में गांधी जी के गुजरात के अहमदाबाद से डांडी समुद्र तट तक एक लंबी यात्रा की और नमक कानून को तोड़ा। तो यहाँ से सबसे बड़ी बात यह है कि नमक कानून किसने तोड़ा, तो गांधी जी ने, और कहाँ से, गुजरात से अहमदाबाद। ये फैक्ट आप याद रखेंगे, गुजरात से अहमदाबाद। और कब हुआ था डांडी यात्रा, 1930 में। अब चलते हैं यहाँ पे मच्छरों की दावत। ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। और एक क्वेश्चन तो आप लोग यहाँ पे ध्यान रखिएगा, एक मैं क्वेश्चन बताऊंगा लेसन एट से, वो बार बार पूछे जाते हैं, बस घुमा दिए जाते हैं और बार बार पूछे जाते हैं। तो मच्छरों की दावत में देखेंगे भाई कैसी है मच्छरों की दावत और क्या है, और यहाँ से कौन कौन से क्वेश्चन बनते हैं। और देखिए मलेरिया मच्छर के काटने से होता है। मलेरिया मादा मच्छर एनाफिलिस के काटने से फैलता है। अब देखिए मलेरिया किससे फैलता है दोस्तों आपका, मादा मच्छर, और मादा मच्छर का नाम क्या है, एनाफिलिस। मलेरिया का पता खून की बूंद में मच्छर के लार्वे की उपस्थिति से होती है, यह फैक्ट है, याद रखेंगे। और मलेरिया की दवा सिनकोना पेड़ की छाल से बनाई जाती है। अनीमिया खून में हीमोग्लोबिन या आयरन की कमी से होता है। अनीमिया में अगर देखिए अनीमिया कब होता है, जब आपके हीमोग्लोबिन में आयरन की कमी हो जाती है, सॉरी खून में हीमोग्लोबिन या आयरन की कमी हो जाती है, आपको एनीमिया हो जाता है। और एनीमिया को सही करने के लिए आप सबसे ज़्यादा गुड़ खाइए, आंवला खाइए, हरी पत्तेदार सब्जियां आप खाएंगे तो आपकी अनीमिया दूर हो जाएगी।
अब देखिए 17 नवंबर 2007 में दिल्ली नगर के एक बहुत से स्कूल में हज़ार बच्चों एनीमिया का शिकार हुए थे। तो ये वाला फैक्ट भी आपसे पूछा जा सकता है और पूछा जा सकता है कि इनमें से कौन सा गलत है, तो इसमें कुछ फेर बदल करके आपसे पूछे जा सकते हैं। तो ये सारे फैक्ट आप याद रखेंगे। अब देखिए आयरन की कमी से बच्चों के शारीरिक और दिमाग तंदुरुस्ती पर असर पड़ता है, जिससे बच्चे अच्छे से बढ़ नहीं पाते और उनमें फुर्ती भी कम होती है। अगर आप में आयरन की कमी हो जाएगी तो आपकी दिमागी तंदुरुस्ती पर भी असर पड़ेगा और आपके बच्चे फुर्ती भी कम होगी। अनीमिया में बच्चे को आयरन की गोलियाँ दी जाती हैं। देखेंगे जब आप बचपन में रहेंगे तो आपके मम्मी को एक गोली मिलती होगी और आपको भी एक छोटी सी मिलती थी, तो वो खाने के लिए मिलती थी, जो क्योंकि हम लोगों की आयरन की कमी को दूर करे। हीमोग्लोबिन में लगभग 12 से 16 ग्राम पर डेसीलीटर होती है। आपके हीमोग्लोबिन कितनी होनी चाहिए? 12 से 16 ग्राम पर डेसीलीटर। अब देखिए मच्छरों के काटने से मलेरिया, डेंगू और चिकनगुनिया हो सकता है। जिस हैशटैग की बात मैं कर रहा था कि सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन बनता है, तो यहाँ से यही बनता है कि मच्छर से काटने से कौन सा बीमारी फैलती है, तो मलेरिया, डेंगू और चिकनगुनिया, इसके आप याद रखेंगे। अब देखिए किसने पता लगाया था कि मच्छर के काटने से मलेरिया होता है, तो वो कौन थे? Ronald Ross। अब देखिए मच्छर के बीच में ये ताक झाँक किए थे, मच्छरों को पकड़ पकड़ के बहुत सारा एक्सपेरिमेंट किए थे, देखे थे, तो उनको पता चला कि उनके लार्वे से क्या फैलता है, मलेरिया फैलता है। तो कौन चेक किए थे? Ronald Ross। और इसके लिए उनको 1902 में चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार भी दिया गया था तथा 1905 में इनकी मृत्यु भी हो गई। तो ये आप याद रखेंगे, 1902 में इनको नोबेल पुरस्कार मिला था और 1905 में इनकी मृत्यु हो गई थी। किनकी? रोनाल्ड रॉस की। इसी के साथ दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा रिलैक्स भी करते रहिए आप। अब लेसन नाइन में आते हैं, डायरी कमर सीधी ऊपर चढ़ो। तो चलिए देखते हैं इसमें कितने सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं। डायरी कमर सीधी ऊपर चढ़ो, तो इसमें दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट पहले ही क्वेश्चन आपको मिल जाता है कि Nehru institute of mountaineering Uttarakhand में। देखिए ये माउंटेनियरिंग स्कूल करता क्या है, जो पहाड़ों पे चढ़ते हैं ना पर्वतारोही, उनको ट्रेनिंग दिलाता है। तो ये कौन सा है? नेहरू इंस्टीट्यूट ऑफ माउंटेनियरिंग कहाँ पे है? उत्तराखंड में, ये पूछा जा सकता है। अब मीज़ो मीज़ो भाषा कहाँ बोली जाती है? तो ये मिजोरम में बोली जाती है। पर्वतारोही भाषा में रैपलिंग का मतलब वापस उतरना होता है। ये रैपलिंग पूछा जा सकता है क्या होता है, तो पहाड़ों से वापस उतरना रैपलिंग कहलाता है।
बछेंद्री पाल एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली भारतीय महिला थी, याद रखेंगे आप लोग। उन्नीस सौ चौरासी में बछेंद्री पाल को एवरेस्ट पर चढ़ने के लिए चुना गया था। नेपाल में माउंट एवरेस्ट को सागर माथा के नाम से जाना जाता है, ये इंपॉर्टेंट है। जितने सारे इंपॉर्टेंट है मैंने यहाँ पे हाईलाइटेड कर दिया है कि नाम से जाना जाता है। तेईस मई उन्नीस सौ चौरासी को एक दिन में एक बजकर सात मिनट पर नवासी सौ, और देखिए नवासी सौ किससे दिया गया, ncert से दिया गया, मीटर ऊंची चोटी पर बछेंद्री पाल पहुंची थी। अब देखिए कहीं 8850 भी मिलेगा आपको ऑप्शन में, लेकिन आपको ऑप्शन में हमेशा कितना एवरेस्ट की ऊंचाई रखनी है, नवासी सौ मीटर, क्योंकि ncert जो मानता है वही आंसर सही होते हैं। अब देखिए तिरालीस मिनट तक एवरेस्ट पर रही और वह भारत की पहली विश्व की पांचवी महिला बनी। तो एवरेस्ट पे बछेंद्री पाल पहली भारतीय महिला थी और विश्व की पांचवी महिला। तो देखिए यहाँ पे दोस्तों मैंने यहाँ पे एक लगाया हुआ है सीटेट पर्यावरण के नोट्स एक से पाँच तक, और ये ncert पैटर्न के हैं। यहीं से जो कि दोस्तों पंद्रह क्वेश्चन आते हैं। ये मास्टर साहब हैं, आपको बता रहे हैं कि यहीं से पंद्रह क्वेश्चन आते हैं। अगर आपको पंद्रह क्वेश्चन लेना है तो इस क्वेश्चन को आप पढ़ डालिए। मैं दावा करता हूँ अगर आपके यहाँ से पंद्रह नंबर नहीं आए तो मुझे कॉल करिएगा, जो आपको करना हो कर लीजिएगा। मैं बता देता हूँ क्योंकि यहाँ से आपके पंद्रह क्वेश्चन आने ही आने हैं। तो वही बात है, ये हैंड राइटिंग नोट्स है, फिर उसके बाद बहुत ही मेहनत करके टाइपिंग किया गया है। तो इसलिए मैंने टाइपिंग किया है कि इससे मुझे भी फ़ायदा हो और आपको भी फ़ायदा हो। तो ये आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये आप ज़रूर देखिएगा। तो अब चलिए लेसन टेन में आते हैं, बोलती इमारतें। भाई इमारतें भी बोलती हैं और क्या बोलती हैं ये सब देखेंगे। गोलकोंडा किला हैदराबाद के तेलंगाना राज्य में है। अब देखिए गोलकोंडा किला है एक, और ये कहाँ पे है, तेलंगाना में है और हैदराबाद के तेलंगाना राज्य में है। अब देखिए कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश में होता है। कुचिपुड़ी एक नृत्य है और वो कहाँ होता है, आंध्र प्रदेश में। अभी मैंने मल्लापुर के बारे में बात किया था, तो मल्लापुरा जिला कहाँ पे है, केरल में स्थित है। लकड़ी के चप्पल को खड़ाऊ कहते हैं, जो हमारे दादा के दादा वगैरह पहनते थे। मान लीजिए आपके दादा भी पहनते होंगे, बट ये बहुत ही पुरानी प्रथा थी जो लोगों के पास अभी चप्पल वगैरह विकसित नहीं थे। अब तो मॉडर्न ज़माना हो गया, एक एक से डिज़ाइन वाले चप्पल आ गए हैं, लेकिन पुराने ज़माने में लकड़ी के चप्पल बनाए जाते थे, जिसे हम लोग क्या कहते थे, खड़ाऊ कहते थे। मैंने अपने जीवन में एक या दो खड़ाऊ देखा होगा दादा वगैरह को पहनते हुए। अब देखिए मसक क्या होता है, तो मसक में पानी भरा जाता है। जैसे रेगिस्तानी क्षेत्र होते हैं ना, तो आपने देखा होगा एक कपड़े का मसक बनाया जाता है और उस मसक में पानी भरा जाता है, तो वो मसक में पानी भरा जाता है, ये याद रखेंगे।
अब देखिए ये लेसन ग्यारह है, इस अध्याय का नाम है सुनीता अंतरिक्ष में। तो देखिए अभी तक मैं बात करूँ तो फाइव में कोई ऐसा अध्याय अभी तक नहीं आया है फ़िलहाल कि जिससे क्वेश्चन न बने हो। अभी तक जितने सारे हम लोग ने देखा सारे ऐसे क्वेश्चन बने हुए हैं सारे अध्याय से। अब देखिए सुनीता विलियम्स कौन थी, तो सुनीता विलियम्स एक अंतरिक्ष यात्री थी और वो पृथ्वी से 360 किलोमीटर दूर स्पेस में गई थी। अब देखिए क्वेश्चन यहीं पे घुमा देता है, अगर आपसे दे दिया जाए छत्तीस सौ किलोमीटर तब यहाँ पे क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। आपसे क्वेश्चन में पूछा जाएगा कि इसमें से कौन सा गलत है और यही चारों दे देगा, तो इसमें अगर छत्तीस सौ कर देगा तो आप उसमें कंफ्यूज हो जाएंगे। लेकिन आप याद रखेंगे फैक्ट कि वो 360 किलोमीटर दूर कहाँ गई थी, स्पेस में गई थी। सुनीता भारत, पाकिस्तान, नेपाल और बर्मा को अलग अलग देख सकती थी। तो इस अध्याय में दोस्तों यही बताया गया है कि सुनीता विलियम्स ने बताया था कि वो स्पेस से पृथ्वी पर यह तर्क कर सकती थी कि पाकिस्तान एक तरफ है, नेपाल कहाँ पे है और बर्मा कहाँ पे है। अब देखिए उन्नीस सौ उनहत्तर में नील आर्मस्ट्रांग ये चांद पर उतरने वाले पहले व्यक्ति थे, तो ये आप याद रखेंगे उन्नीस सौ उनहत्तर में उतरे थे नील आर्मस्ट्रांग और वो चांद पर उतरने वाले पहले व्यक्ति थे। अब क्लास फाइव के लेसन बारह में चलते हैं, खत्म हो जाए तो। अब देखिए जो चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी तो क्या होगा, इसके बारे में बात की जा गई है। सीएनजी, अब देखिए यहाँ पे सीएनजी का फुल फॉर्म आपसे पूछा जा सकता है, तो सीएनजी का होगा कंप्रेस्ड नेचुरल गैस। इस गैस से धुआं कम होता है, ये याद रखेंगे। ये होता है कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, इसका फुल फॉर्म सीएनजी का। अब देखिए ज़मीन से निकाला गया तेल कैसा होता है भाई, गाढ़ा होता है, बदबूदार होता है, ये याद रखेंगे। एक बार फिर से बता दूं दोस्तों, अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो एक बार ज़रूर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद आप वीडियोस को लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि एक लाइक आपका हमें हौसला मिलता है एक लाइक से। और अगर आपके दोस्त हैं, पास पड़ोस के दोस्त हैं, अगर वो भी सीटेट वगैरह की तैयारी करते हैं तो उनको भी ये नोट्स शेयर करिए, क्योंकि उनको भी इससे फ़ायदा मिल सके। तो चलिए देखते हैं। इस अध्याय में अंग्रेजी में लोनर का अर्थ अकेला रहने वाला होता है, लोनर यानी अकेला रहने वाला। तो देखिए मुंबई से दिल्ली की लंबाई दोस्तों 1400 किलोमीटर है। कितनी है? 1400 किलोमीटर। अगर आप मुंबई से अगर दिल्ली जाना चाहते हैं तो आपको 1400 किलोमीटर दूर जाना पड़ेगा। अब देखिए मुंबई से दिल्ली जाने में गौरव जानी को महाराष्ट्र, गुजरात और राजस्थान के छोटे छोटे गांवों से जाकर जाना पड़ा। तो क्वेश्चन में पूछा जा सकता है कि जो मुंबई से दिल्ली जा रहा था गौरव जानी, वो किन किन राज्यों से होकर गया? तो आपका महाराष्ट्र, गुजरात और राजस्थान, ये तीनों याद रखेंगे।
अब देखिए ये जो है ना, इससे क्वेश्चन बनते हैं और इससे दो तीन क्वेश्चन बनते हैं और बहुत ही सटीक क्वेश्चन बनते हैं। तो ये जो मैं करा रहा हूँ ना लद्दाख के बारे में, तो इसको सारे को आप लोग ध्यान से देखिएगा। अब लद्दाख के बारे में बात की गई है और लद्दाख के खासकर घरों के बारे में बात की गई है। तो चलिए, लद्दाख में घर दो मंजिला पत्थरों को काट कर बनाया जाता है। किससे बनाया जाता है भैया? पत्थर से काट करके दो मंजिला घर बना दिया जाता है। उस पर मिट्टी और चूने से पोताई की होती है। अब ये क्वेश्चन बनता है कि लद्दाख के घर पत्थरों से काट कर बनाए जाते हैं और मिट्टी और चूने से पोताई की होती है। इनके फर्श लकड़ी के बने होते हैं। छत को मजबूत बनाने के लिए लकड़ी के मोटे तनों का इस्तेमाल किया जाता है। ऊपर लोग रहते हैं तथा नीचे जानवर रहते हैं तथा ठंड के समय वे भी जानवरों के साथ ही नीचे रहते हैं। देखिए, लोग ऊपर तो रहते हैं, लेकिन जब ज़्यादा ठंड पड़ने लगती है तो वो लोग भी नीचे रहने लगते हैं। नीचे की मंजिल में कोई खिड़की नहीं होती है, ये आप लोग ये ध्यान रखेंगे। तो ये था लद्दाख के बारे में। ये लोग आप लोग फिर से देख लीजिएगा, पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा। अब चलिए चांगथांग के बारे में बात की गई है। चांगथांग इलाका लद्दाख में ही स्थित है। चांगथांग का मतलब होता है जहाँ पे कम लोग रहते हैं। तो ये इनकी एक प्रजाति थी, इनकी एक जनजाति है जहाँ पे कुछ कम लोग रहते हैं, उसे हम लोग क्या कहते हैं, चांगथांग कहते हैं। और चांगथांग लोग जो में चागम्पा जनजाति होती है। अब इसके बारे में हम लोग बात करेंगे, चागम्पा क्या होती है। अब देखिए, ये जनजाति जो होती है ना, घुमंतु होते हैं और ये अपने भेड़ बकरी के साथ हरे मैदान के खोज में घूमते रहते हैं। चागम्पा लोग खास तरह की बकरी रखते हैं जिससे पश्मीना साल बनाई जाती है। तो देखिए, इस साल बहुत ही महंगी होती है दोस्तों, और एक पश्मीना साल छः स्वेटर के बराबर गर्मी देती है और इसको बनाने में ढाई सौ घंटे लगते हैं। तो इसको कुछ इस तरह पूछा जा सकता है, छः सालों के बराबर होती हैं और ढाई सौ घंटे इसको बनाने में लगते हैं। ये बात आप ध्यान रखेंगे। तो क्वेश्चन में आपसे पूछा जा सकता है कि एक पश्मीना साल है जिसको बनाने में छः स्वेटरों के बराबर गर्मी देती है और उसे दो सौ घंटे लगते हैं। तो यहाँ पे दो सौ घंटे नहीं होंगे दोस्तों, यहाँ पे ढाई सौ घंटे होते हैं। ये फैक्ट है, इसको आप याद रखेंगे। एक पश्मीना साल बनाया जाता है और इसको खास कर बुनकरों द्वारा बनाया जाता है और ये किसी मशीन से नहीं बनती है दोस्तों, इसको हाथों से बनाया जाता है। और ये पश्मीना साल बहुत ही गर्मी देती है और इसको बहुत ही महंगा भी बेचा जाता है। चागम्पा लोग अपने सारे सामान घोड़े और याक पर लाद कर घूमते हैं। चागम्पा लोग अपने टेंट को रेबो कहते हैं। हम लोग जैसे जहाँ रहते हैं उसे टेंट के बोलते हैं। लेकिन ये चागम्पा लोग जहाँ पे रहते हैं उसको वो लोग क्या बोलते हैं, रेबो कहते हैं। और एक लेखा वो लोग बनाते हैं। जैसे हम लोग कहीं दूर अगर बकरी चराने गए तो आपने कभी देखा होगा भेड़ बकरियों को एक तरह क्या करते हैं, चारों तरफ बांस गाड़ करके उसको घेर देते हैं, उसे लेखा बोलते हैं वो लोग, जिसमें भेड़ बकरियों को रखते हैं। और अपने जिसमें रहते हैं उसको हम लोग रेबो बोलते हैं, हम लोग नहीं, वहाँ के चागम्पा लोग। तो देखिए यहाँ पे श्रीनगर के बारे में बात की गई है, श्रीनगर के घर कैसे होते हैं। अब श्रीनगर में आए टूरिस्ट कहाँ रहते हैं, हाउस बोट में रहते हैं। पूछा जा सकता है कहाँ के लोग हाउस बोट में रहते हैं, तो वो हो जाएगा आपका श्रीनगर। हाउस बोट 80 फुट तक लंबे होते हैं तथा 8 से 9 फुट तक चौड़े होते हैं। बोट की तरह डोंग भी पानी में तैरते रहते हैं। यहाँ पे थोड़ी सी टाइपिंग में गलती होगी तो आप लोग उसको मैनेज करिएगा, क्योंकि गलतियाँ सभी से होती रहती हैं। तो देखिए बोट की तरह डोंगें भी पानी में तैरती रहती हैं। अरे डोंग डोंग होती है वो क्या होती है, नाव होती है, और वो पानी में क्या होती है, तैरती रहती हैं। श्रीनगर की डल झील, झेलम झील में इन डोंगों में कई परिवार रहते हैं, इनमें अलग-अलग कमरे भी होते हैं। तो जब आप वहाँ पे जाएंगे श्रीनगर में तो वहाँ पे आपको झील, झेलम, झेलम नदी और डोंग, सॉरी डल झील में और झेलम झील में डोंगे जो होती हैं उसमें कई लोग भी रहते हैं और कई परिवार भी उसमें निवास करते हैं। वो लोग नदी में ही रहते हैं और नद उसमें आपके घर बनाए होते हैं, जो आपकी नाव होती है, डोंग होती है, उसमें घर बने होते हैं। अब हाउस बोट के छत पर लकड़ी के सुंदर नक्काशी को ख़त्म बंद कहते हैं। आप जब देखेंगे वहाँ की कश्मीर की जो छतें होती हैं हाउस बोट की, उस पर एक नक्काशी की जाती है जिसे हम लोग ख़त्म बंद कहते हैं, जो जिगसा पजल जैसा होता है। कैसा होता है? जिगसा पजल जैसा। तो ये सारे फैक्ट हैं दोस्तों, आप लोग याद रखेंगे। पत्थरों को काट कर एक के ऊपर रख कर घर बने आपको कहाँ मिलेंगे? कश्मीर के गांव में। पत्थरों के ऊपर मिट्टी की पुताई की जाती है और लकड़ी का इस्तेमाल किया जाता है। इन घरों के छत ढलवा होती है। देखिए सेम है किससे? लद्दाख के घरों से। लद्दाख के घरों से दोस्तों सेम है, बट यहाँ पे क्या किया जाता है, इनकी छत ढलवा होती है और मनाली की भी छत ढलवी होती है। आगे पढ़ेंगे, लद्दाख के घरों की जो छत होती है वो समतल होती है और ये कश्मीर के घरों के छत जो होते हैं वो ढलवे होते हैं। अब देखिए जालीदार खिड़की बाहर की तरफ उभरी होती है जिन्हें डब कहते हैं। जब आप कश्मीर के घरों को देखेंगे ना तो ये उनकी खिड़की जो होती है बाहर की तरफ निकली होती है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, डब कहते हैं।
अब चौदह नंबर का, चौदह नंबर से देखेंगे हम लोग लेसन चौदह से कौन धरती जब कापी, इससे कौन कौन से क्वेश्चन बनते हैं। अब पूछ लेगा आप कच्छ इलाका कहाँ है, तो कच्छ इलाका गुजरात में है। गोबर से लगी मिट्टी से घर को क्यों पोतते हैं? क्योंकि उसमें कीड़े नहीं लगते हैं। 26 जनवरी 2001 में गज कच्छ गुजरात में भूकंप आया था, ये क्वेश्चन यहाँ से बनता है। तो दोस्तों एक बार मैं फिर से बोलना चाहूँगा, यहाँ सीटेट से, सीटेट में दोस्तों यहाँ से पर्यावरण के तीन से पाँच तक के नोट्स आते हैं, जिससे पंद्रह नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और अभी तक अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और वीडियोस को लाइक नहीं किया तो वीडियोस को लाइक कर दीजिए। जितने लोग देख रहे हैं वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिए, और जो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखिए मैं बार बार बोल रहा हूँ क्योंकि अगर आपको पंद्रह नंबर लेने हैं तो आपको एक देखना पड़ेगा, अगर देखना नहीं है तो आपको ncert पढ़ना पड़ेगा। ncert की जितनी बुक है आपकी तीन से पाँच तक के, वो सारे आपको पढ़ने पड़ेंगे। तो मेरे हिसाब से अगर आप एक बार पढ़ के अगर इस पीडीएफ को देखते हैं तो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल हो जाएगा, आपको बस देखना पड़ेगा। अगर इस तरह का आप याद करते हैं थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है। तो दोस्तों इस अध्याय पंद्रह से कोई भी क्वेश्चन नहीं बन रहा है, उसी से ठंडा उसी से गर्मी, क्योंकि यहाँ से कोई महत्वपूर्ण क्वेश्चन नहीं बन रहा है इस अभ्यास से, तो इसमें शामिल नहीं किया गया। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, और लेसन सोलह से कौन करेगा यह काम। तो इसमें ओनली लगभग टू ही क्वेश्चन बन रहे हैं। तो इससे बनता है क्वेश्चन, साबरमती आश्रम कहाँ है? तो गुजरात में है। गोरेगांव कहाँ है? महाराष्ट्र में। तो एक दोस्तों गोरेगांव कांड भी है, आप जानते हैं गोरेगांव में बहुत बड़ा वो हुआ था, तो उसको भी आप देख लीजिएगा। और गोरेगांव कहाँ पे है? महाराष्ट्र। अब चलते हैं सत्रह में, फादली दीवार। तो इस अध्याय से कुछ क्वेश्चन बनते हैं। तो इससे छत्रपति शिवाजी टर्मिनल कहाँ है पूछा जाएगा, तो मुंबई में है। वहाँ से नागपाड़ा लगभग बीस मिनट की दूरी है। अब मुंबई टर्मिनल से और नागपाड़ा की दूरी कितनी है? बीस मिनट की है। अर्जुन पुरस्कार खेल के क्षेत्र में दिया जाता है, ये याद रखेंगे। अब चलते हैं अट्ठारह में, तो जाए तो जाए कहाँ, यहाँ से कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं बनते तो इसको हटा देते हैं। अब लेसन उन्नीस में आते हैं, किसानों की कहानी बीज की जुबानी, यहाँ से क्वेश्चन कुछ बनते हैं। और गुजरात में उधुयु का मतलब होता है उल्टा, और सर पर केचुए किसान के मित्र होते हैं, ऊपर भी हमने देखा है और इस वाले क्वेश्चन में भी दिया गया था, तो ये याद रखेंगे। तो दोस्तों इस तरह के नोट्स के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, और मैथ के भी दो तीन वीडियो आपको मिलेगी जो कि दस क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है जो कि हमेशा आते हैं, उस पर बनाया गया है, तो आप उसको भी जा करके यहाँ पे लिंक दे देंगे, उससे जाके देख सकते हैं। अब लेसन बीस में देखेंगे किसके जंगल, तो यहाँ से भी क्वेश्चन बनते हैं। तो किसके जंगल में जितने सारे क्वेश्चन बनेंगे उसको शामिल किया गया है, तो चलिए देख लेते हैं।
अब देखिए कुड़ुक भाषा कहाँ के लोग बोलते हैं? झारखंड के लोग, जो कि जंगल में रहने वाले लोग हैं वो लोग बोलते हैं। सभी लोग नहीं बोलते हैं, ये कुछ लोग हैं जो कि कुड़ुक भाषा बोलते हैं। सूर्यमणि झारखंड की हैं, इन्होंने झारखंड जंगल बचाओ अभियान शुरू किया था। तो सूर्यमणि झारखंड की एक महिला थी और उन्होंने झारखंड के जंगल बचाओ अभियान शुरुआत किया था। अब कुड़ुक भाषा में तोरांग का मतलब होता है जंगल। देखिए हर एक समुदाय की लगभग आप बात करते हैं तो अगर जंगली हैं तो अधिकतर उनकी जनजातियाँ जो होती हैं उनकी एक अलग सी कोई भाषा हो जाती है। तो यहाँ पे वही सूर्यमणि झारखंड की है और ये जंगल में रहने वाले लोग हैं, तो इनकी एक भाषा थी कुड़ुक भाषा, और कुड़ुक भाषा में तोरांग का मतलब होता है जंगल, तो ये आप याद रखेंगे। अब देखिए इसमें कुछ चीज़ें हैं, ये कुछ कानून है। जंगल अधिकार अधिनियम 2007, जंगल अधिकार अधिनियम 2007 में एक बोला गया है कि जो 25 सालों से जंगल में रह रहे हैं उनका वहाँ जंगल में पैदा होने वाली वस्तुओं पर उनका हक है। तो ये जंगल अधिकार अधिनियम 2007 कहता है। सबसे ज़्यादा जंगल मध्य प्रदेश में है, याद रखेंगे आप लोग। झूम की खेती कहाँ पे की जाती है? मेघालय में की जाती है। और झूम की खेती के बारे में ये जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो आप लोग ध्यान रखें, क्योंकि झूम की खेती पूछी जा सकती है और इसके जो इम्पोर्टेंस हैं ये कैसे बोई जाती हैं और कैसे की जाती हैं इसके बारे में। तो यहाँ पे झूम की खेती तरीका निराला है। ये एक फसल कटने के बाद कुछ साल तक आराम करने देते हैं, उसी उसमें खेती नहीं करते हैं, तो कुछ साल तक छोड़ देते हैं उसी तरह। इस जगह जो बांस या जंगल उग जाते हैं उन्हें उखाड़ते नहीं हैं, बस गिराकर जला देते हैं। या लद्दाख सॉरी यहाँ ज़मीन में खाद का काम, यहाँ के जो राख होती है वो ज़मीन में खाद की काम करती है जिसे हम लोग जलाते हैं। ज़मीन को ज, जलाते हुए आसपास के पेड़ न जलें, जंगलों का नुकसान न हो, ऐसा हम लोग को देखना पड़ता है वहाँ के अगर झूम खेती करते हैं। फिर जब ज़मीन में खेती की बारी आती है तो ज़मीन को जोता नहीं जाता है, मिट्टी से हल्के हिलाकर बीज छिड़क जाते हैं। तो मिट्टी को हल्का सा खोद दिया जाता है ओनली, और उसमें क्या करते हैं, बीज छिड़क देते हैं। एक ही खेत में अलग अलग तरह के बीज जैसे मकई, मिर्च और चावल बोए जाते हैं। वो क्या कहलाती है आपकी झूम की खेती की जाती है। और झूम की खेती कहाँ की जाती है? मेघालय राज्य में की जाती है। और फसल पक जाने पर ये बड़ा त्यौहार मनाते हैं। जब झूम की खेती पक जाती है तो एक लोग बड़ा त्यौहार मनाते हैं और उसमें चेराव नाच करते हैं। क्या करते हैं ये लोग? चेराव नाच करते हैं। कहाँ के? मेघालय के लोग। तो इस अध्याय से बहुत ही अच्छे क्वेश्चन थे। अब चलते हैं लेसन इक्कीस, किसकी झलक किसकी छाप। तो ये है ऑस्ट्रेलिया में रहने वाले ग्रेगर जॉन मेंडल का जन्म उन 1822 में हुआ था और मेंडलीफ ने अनुवांशिकता की खोज मटर के पौधे की थी। और ग्रेगर जॉन मेंडल, आप ग्रेगर जॉन मेंडल के बारे में बात की जाए तो वो 1822 में पैदा हुए थे और कहाँ के थे? ऑस्ट्रिया के। और मेंडल ने किसके खोज की थी? अनुवांशिकता की खोज की थी। और किस पौधे पे की थी? मटर के पौधे पे की थी।
अब देखिए ये मटर के प्रयोग चिकने या खुरदरे, ये ये पूरी कहानी मैं आपको यहाँ दिखा देता हूँ। अगर आप पीडीएफ डाउनलोड करेंगे तो ये देख लेंगे। तो ग्रेगर जॉन मेंडल जो है यहाँ पे पौधे में कुछ ऐसे गुण उन्होंने जोड़ी और कड़ियाँ पाई और उस पर जो है कि अनुवांशिकता वगैरह की उन्होंने खोज की। अब 21 की चलते हैं, 21 में फिर चला काफिला। गुड़ और पूरन पोली चने की दाल की मीठी रोटियों को कहते हैं। अगर पूरन पोली अगर आपसे पूछी जाए क्या होती है तो चने की दाल की मीठी रोटियां होती हैं। तो दोस्तों आपको बता दें कि यहाँ पे हम लोग 21 अध्याय सॉल्व कर चुके हैं। यहाँ पे फिर चला काफिला था और 21 अध्याय तक ही इसमें 5 से क्वेश्चन बनते हैं, 21 अध्याय ही है। और अब दोस्तों हम लोग सॉल्व करेंगे लेसन 4 का, क्योंकि अभी हमने बताया कि हम लोग 5 से चलेंगे, 4 पे चलेंगे और 3 पे चलेंगे। अब 1 घंटे की वीडियो हो या 2 घंटे की वीडियो हो, लेकिन हमको ये सीरीज़ पूरा निचोड़ ख़त्म करना है। और ये मैं बता चुका हूँ कि ये हैंड राइटिंग नोट्स हैं और 3 से 5 तक के इसमें सिलेबस को शामिल किया गया है। और चलिए हम लोग देखते हैं कक्षा 4 के जो नोट्स हैं उनको, और उसमें कितने सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं उसको सॉल्व करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले एक बार फिर मैं बता दूं, अगर वीडियोस को लाइक नहीं किया तो वीडियोस को जरूर लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों में शेयर करिए, उनको भी कुछ फ़ायदा मिले। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और लेसन 4 में जितने सारे क्वेश्चन, सॉरी कक्षा 4 में जितने सारे क्वेश्चन बनते हैं उसको सारे लेसन में कवर किया गया है, वो देखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो चलिए दोस्तों ये दूसरा नोट्स है, आपको कक्षा 4 का है। और ये दोस्तों आपको फिर से ऊपर मैं दे दे रहा हूँ, आप ये देख लेंगे। इस नोट्स को बहुत ही बारीकी से तैयार किया गया। अगर कोई भी त्रुटि होती है तो इसकी कोई जिम्मेदारी नहीं है, आप उसको स्वयं देख लेंगे और आप भी सिलेबस एनालिसिस करके देख सकते हैं। बट यहाँ तक कि जितना हो सके इसमें संभव प्रयास किया गया है कि त्रुटियाँ ना हो। तो अगर गलती से कहीं त्रुटियाँ भी हो जाती हैं तो आप लोग उसको इग्नोर करिएगा, और अगर कहीं गलती है तो आप कमेंट में ज़रूर बताएं कि सर यहाँ पे गलती है, तो उसको सुधारा जाएगा। अब चलिए क्लास 4 में लेसन 1 है, चलो चलें स्कूल। तो देखिए इस अध्याय में स्कूल के बारे में कुछ चीज़ें बताई गई हैं, कुछ तथ्य बताए गए हैं, तो इस पर जितने सारे क्वेश्चन बनते हैं उसको देखेंगे। तो देखिए बांस से बने पुल कहाँ मिलेंगे आपको? असम में देखने को मिलेंगे। और ट्राली से जाते स्कूल बच्चे जो जाते दिखाई देंगे आपके कहाँ मिलेंगे? लद्दाख में। और ट्राली क्या होती है? लकड़ी से बना एक झूला टाइप का होता है जिसे बच्चे बैठ करके स्कूल जाते हैं। कहाँ के? लद्दाख के। तो देखिए बल्लम लकड़ी की बनी होती है जो कि छोटी नाव होती है, और केरल में बच्चे इससे स्कूल जाते हैं। देखिए बल्लम एक प्रकार की नाव होती है, बहुत पतली सी होती है, और इसमें बैठ करके बच्चे स्कूल जाते हैं। कहाँ के? केरल के बच्चे। तो ये बच्चे के स्कूल जाने के तरीकों को बताया गया है। ऊँट गाड़ी राजस्थान में देखने को मिलती है। ऊबड़ खाबड़ और पथरीले रास्ते आपको कहाँ मिलेंगे? उत्तराखंड में। बर्फ से ढके रास्ते आपको कहाँ? उत्तर की पहाड़ियाँ में मिलेंगे। ये क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं।
अब लेसन टू है कान में, कान कान में। अब इससे देखते हैं, कान के बारे में विशेषताएं बताई गई हैं और यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। इसको आप हैश टैग कर लीजिएगा। हैश टैग तो वैसे सभी करिए क्योंकि सभी क्वेश्चन बनते हैं, ये ncert बेस्ड है, तो यहाँ के पंद्रह क्वेश्चन तो आपको मिलेंगे ही। जिन जानवरों के कान बाहर दिखाई देते हैं, उसके शरीर पर बाल होते हैं, वो जानवर बच्चे देते हैं। जैसे आप गाय को देख लीजिए, भैंस को देख लीजिए, कुत्ते को देख लीजिए, उनके क्या होते हैं, कान बाहर होते हैं और उनके शरीर पे बाल भी होते हैं, तो वे जानवर क्या करते हैं, बच्चे देते हैं। और देखिए, जिन जानवरों के कान बाहर नहीं दिखाई देते और उनके शरीर पर बाल नहीं होते, वे जानवर अंडे देते हैं। जैसा कि आप मुर्गी को देख लीजिए, मुर्गी के कान क्या होते हैं, बाहर नहीं दिखाते, हालांकि उसके शरीर पर बाल होते हैं लेकिन उसके कान बाहर नहीं दिखाई देते हैं, इसलिए वो अंडे देते हैं। उसके अलावा और सारे ऐसे पक्षी हैं या जानवर हैं जो ऐसा कार्य करते हैं, जो इनमें खूबियाँ मिलती हैं। तो ये चीज़ें याद रखेंगे। जिनके कान बाहर दिखाई देते हैं वो बच्चे देंगे और जिनके कान बाहर नहीं दिखाई देंगे वो क्या करेंगे, अंडे देंगे। तो फिर एक बार बता दूं दोस्तों, अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा, वीडियोस को लाइक कर दीजिएगा और इससे दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। अब चलिए लेसन थ्री, नंदू हाथी। वाह, ये हाथी से तो बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं और इससे तो हर साल ही मान लीजिए बनता है। मैं बार बार बोल रहा हूँ हर साल हर साल हर साल क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, इससे क्वेश्चन बनेंगे। तो ये नंदू हाथी के बारे में आप लोग ध्यान रखिएगा। और इसमें देखते हैं हाथी के बारे में विशेषता बताई गई है, तो ये हाथी के बारे में क्या-क्या विशेषताएं देख लेते हैं। एक हाथी एक दिन में सौ किलो से ज़्यादा पत्ते और झाड़ियाँ खा लेता है और वो बहुत कम आराम करता है। एक दिन में केवल दो से चार घंटे ही सोता है। उसे गंदे पानी में खेलना पसंद है। उसके शरीर को ठंडक मिलती है। जब गंदे पानी में खेलता है तो उसको शरीर में ठंडक मिलती है। वे गर्मी में कानों को हिलाकर हवा करता है। झुंड में बड़ा हथनी ही फैसला लेती है और वही नेता होती है। तो ये लोग ध्यान रखेंगे आप लोग। एक झुंड में दस से बारह बारह हथनियाँ और बच्चे होते हैं। कितने? दस से बारह हथनियाँ और उसके बच्चे होते हैं। और हाथी चौदह से पंद्रह साल तक ही झुंड में रहते हैं, फिर वो अकेले रहने लगते हैं। तो ये क्वेश्चन पूछता है कि कितने, यहीं पे अगर आपको फंसाना हो तो सोलह कर देगा, अट्ठारह कर देगा कि अट्ठारह, सोलह से अट्ठारह साल तक के झुंड में रहते हैं, तो नहीं, ये चौदह से पंद्रह साल के ही झुंड मतलब झुंड में रहते हैं। उसके बाद वो अकेले चलने लगते हैं। और उनके झुंड की संख्या कितनी होती है? दस से बारह होती है। ये फैक्ट है, आप याद रखेंगे। अब देखिए बगुला भैंस पर क्यों बैठता है? क्योंकि उनके बीच सहजीवी संबंध होता है। अब सहजीवी संबंध क्या होता है ये बहुत लोगों को समझ में नहीं आता होगा। तो देखेंगे कि, कि जब आप छोटे थे तो आपको घर से एक भैंस चराने को मिलती थी, मैं वाकई भैंस तो नहीं बना पा रहा हूँ, बट बनाने का प्रयास कर रहा हूँ। अगर मान लीजिए भैंस है, आप चरा रहे हैं, तो उसके ऊपर आप देखेंगे एक बगुला आके बैठ जाता है। वो बगुला क्यों बैठता है? क्योंकि उनके बीच सहजीवी का संबंध होता है। अब सहजीवी क्या होता है? अब देखिए भैंस के ऊपर जो आप देखते हैं उनके जू वगैरह या जो उनके कीटाणु उस पर होते हैं उनके शरीर पे, तो बगुला आकर के बैठ करके उनके जो जीव उनके ऊपर है उनको खाता है, तो वही क्या कहलाता है? सहजीवी का संबंध कहलाता है। और हाथी परेशानी आने पर एक दूसरे की मदद भी करते हैं, ये भी उनके ऊपर खासियत है। हालांकि सभी जानवर करते हैं मुसीबत में सहायता, बट हाथी के बारे में यहाँ पे है। अब लेसन फोर में है अमृता की कहानी। अब अमृता की क्या कहानी है चलिए देख लेते हैं। खेजडली गांव राजस्थान के जोधपुर में है, ये याद रखेंगे। खेजडली गांव कहाँ पे है? राजस्थान के जोधपुर में। अब देखिए खेजड़ी क्या होता है? खेजड़ी एक प्रकार का वृक्ष है। अब ये रेगिस्तान के इलाके में खूब पाया जाता है। इसे पानी की ज़रूरत नहीं होती है। इसे पेड़ की छाल से दवा बनती है। इस लकड़ी में कीड़े भी नहीं लगते। इस पेड़ की फलियों की सब्जी भी बनाई जाती है। इसकी पत्तियां वहाँ के रहने वाले जानवर भी खाते हैं और लोग भी इसके छांव में रहते हैं। तो ये इसका फैक्ट है, किसका? खेजड़ी वृक्ष का, आप याद रखेंगे। और एक होता है रेगिस्तानी ओक वृक्ष, जो कि वो ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है और उसके पेड़ के नीचे में हम लोग क्या करते हैं, तनों में पाइप लगाकर पानी पीते हैं। लेकिन ये ऐसा वृक्ष नहीं है। खेजड़ी के वृक्ष में अगर बोला जाए कि इससे पानी पिया जाता है डाल करके पाइप, तो ये गलत हो जाएगा, ये याद रखिएगा। इसी तरह घुमा करके पूछता है। अब लेसन फाइव में, सॉरी यहाँ पे थोड़ी सी टाइपिंग में गलती होगी, लेसन फाइव भी अमृता की कहानी होगी, बट आप इसको इग्नोर करिएगा। अब लेसन फाइव में जो है जितने सारे क्वेश्चन बनते हैं इसको यहाँ में देखा जाएगा। अब आर टी दो हज़ार नौ ये क्या कहता है? तो आर टी दो हज़ार नौ यह अधिनियम क्या करता है? छः से चौदह वर्ष के बच्चों को मुफ्त अनिवार्य शिक्षा का अधिकार देता है। अब मुजफ्फरपुर जिला कहाँ है? बिहार में है। और ये किस लिए प्रसिद्ध है? लीची के लिए प्रसिद्ध है। मधुमक्खियों के अंडे देने का समय अक्टूबर से दिसंबर तक होता है तथा मधुपालन शुरू करने का अच्छा समय है, याद रखेंगे। अब देखिए हर एक छत्ते में एक रानी मधुमक्खी होती है जो अंडे देती है। छत्ते में कुछ नर मधुमक्खी भी होते हैं। बहुत सारा काम करने के लिए मधुमक्खियाँ भी होती हैं। जिन मधुमक्खियों को रस मिल जाता है वो एक अल, अलग तरह का नाच करती हैं, जिससे सभी को पता चल जाता है कि रस कहाँ पर है। नर मक्खी कोई विशेष काम नहीं करते हैं। ये मक्खियों के बारे में है, आप याद रखेंगे। मधुमक्खी की तरह चींटी, दीमक, ततैये भी समूह में रहते हैं। तो देखिए समूह में रहने की बात की झुंड में, तो आप देखे होंगे मधुमक्खी भी क्या कहते हैं, छत्ते में रहती है और बहुत सारी मधुमक्खियाँ रहती हैं। उसी प्रकार आप चींटी भी देखेंगे, चींटी भी बहुत सारी होती हैं, एक ही साथ रहती हैं। दीमक भी उसी तरह रहते हैं और ततैये भी एक, एक समूह में रहते हैं।
तो आपसे एक क्वेश्चन में पूछा जा सकता है कि इन चारों में से कौन समूह में नहीं रहता है, तो दीमक दे देगा, ततैया दे देगा और एक में मकड़ी दे देगा। तो मकड़ी दोस्तों झुंड में नहीं रहती है, इस तरह का छांटना होगा। अब देखिए, रानी चींटियाँ अंडे देती हैं, सिपाही चींटियाँ बिल की देखभाल करती हैं और काम करने वाली चींटियाँ भोजन को ढूंढकर बिल तक लाती हैं, जिसे हम लोग श्रमिक चींटियाँ कह सकते हैं। तो चींटी भी झुंड में रहती हैं और उनका भी अलग-अलग काम होता है। अब लेसन सिक्स है ओमान का शहर। अब इसमें क्या है और क्या-क्या क्वेश्चन बनते हैं इसको देखते हैं। ढोकला चटनी कहाँ खाने को मिलता है? गुजरात में। तो देखिए ये एक कहानी है। ओमान क्या करता है, ये सफ़र कर रहा होता है, सफ़र कर रहा होता है गुजरात से अहमदाबाद के तरह, सॉरी ये बता नहीं सकते एग्जैक्ट, बट ये सफ़र कर रहा होता है तो उसको ट्रेन एक जगह रुकती है जहाँ पे उसको ढोकला और चटनी देखने को मिलता है। तो वो कहाँ के लोग खाते हैं? गुजरात के लोग। और गांधीधाम कहाँ है? अहमदाबाद। और बलसाड़ गुजरात में है, कोझिकोड केरल में है, ये याद रखेंगे। अब लेसन है सेवन, खिड़की से। अब क्या खिड़की से है भाई, इसको देखते हैं। मडगांव गोवा में है। गोवा से केरल तक रेल के रास्ते बानवे सुरंग और दो सौ पुल मिलते हैं। ये क्वेश्चन में पूछा जा सकता है। मलयालम केरल में बोली जाती है, कन्नड़ कर्नाटक में बोली जाती है, गुजराती गुजरात में बोली जाती है, मराठी महाराष्ट्र में बोली जाती है, कोंकणी गोवा में बोली जाती है। तो ये आप लोग याद रखेंगे। यहाँ से ये क्वेश्चन बन सकते हैं कि गोवा में कौन सी भाषा बोली जाती है, तो कोंकणी। महाराष्ट्र में मराठी बोली जाती है, गुजरात में गुजराती, कर्नाटक में कन्नड़ और केरल में मलयालम बोली जाती है। अब लेसन एट है नानी के घर तक। तो नानी के घर तो जाना सभी को पसंद होता था बचपन में। अब देखिए नानी के घर तक क्या क्वेश्चन बनता है। तो ये कोट्टायम कहाँ पे है? केरल में है, यहाँ से क्वेश्चन बनता है। अब केरल में एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने के लिए फैनी का इस्तेमाल करते हैं, जिसे हम लोग नाव कहते हैं, और वो केरल के भाषा में उसे फैनी बोला जाता है। अब लेसन नाइन देखते हैं। देखिए इससे क्वेश्चन कुछ कम बन रहे हैं तो ये जल्दी जल्दी ख़त्म हो जाएगा। अब बदलते परिवार। अब देखिए लड़की के शादी करने की उम्र कितनी होती है? अट्ठारह वर्ष, और लड़के की इक्कीस वर्ष होती है। तो दोस्तों तो हम लोग यहाँ पे देख लिए थे बदलते परिवार। अब बदलते परिवार में दोस्तों क्वेश्चन बना था लड़की के शादी की उम्र अट्ठारह वर्ष और लड़के की इक्कीस वर्ष होती है। अब लेसन टेन में है हूँ तू तू हूँ तू तू। अब इसमें देखिए क्या बनता है, इसमें बात करते हैं।
मलेश्वरी एक वेट लिफ्टर है। मलेश्वरी का पूरा नाम कर्मण मलेश्वरी। यह आंध्र प्रदेश की रहने वाली हैं। यह 12 वर्ष की उम्र से ही भार उठाने का अभ्यास करने लगी थी। अब यह 130 किलो तक का वजन उठा लेती हैं। इनको उनतीस मेडल मिला है अभी तक। तो कर्मण मलेश्वरी के बारे में अगर बात आए तो वो एक वेट लिफ्टर है, याद रखेंगे। और कहाँ की रहने वाली है? आंध्र प्रदेश की। वो बारह वर्ष के उम्र से ही वजन उठा ले रही थी और वो अब तक की 130 केजी तक का वजन उठा लेती हैं और उनतीस मेडल वो लोग जीती हैं। अब खो खो में कितने खिलाड़ी थे? सात। कबड्डी में सात। ये इस अध्याय में इस खेलों के बारे में बात की गई है। तो यहाँ से आपके यही क्वेश्चन बनेंगे, ना कि और सारे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। अब लेसन ग्यारह में देखेंगे फुलवारी। अब फूलों की घाटी किसे कहते हैं? उत्तराखंड को। और देखिए मधुबनी चित्रकला के बारे में बात की गई है तो ये बिहार में है। मधुबनी नाम के एक स्थान से प्रसिद्ध है। इसे पीसे हुए चावल के घोल में रंग मिलाकर बनाए जाते हैं। ये रंग नील, हल्दी, फूल, पेड़ के रंग आदि का इस्तेमाल किया जाता है। अब देखिए दोस्तों, ये इतिहास के बारे में है तो ये आपको बता दें कि मधुबनी जो चित्रकला है ना, पूरा इतिहास से ही चली आ रही है। तो आज तक भी ये मधुबनी आर्ट प्रसिद्ध है और इसमें प्राकृतिक रंगों का प्रयोग किया जाता है। जैसे नील से ही हम लोग रंग मिला लेते हैं, हल्दी, और फूल के फूल के रंगों से निचोड़ करके रंग का इस्तेमाल किया जाता है। और इसमें आपको बता दें कि इसमें क्या-क्या चित्र बनते हैं ये देख लीजिए। चित्र में इंसान, जानवर के पेड़, सॉरी जानवर, पेड़, फूल, पक्षी, मछलियाँ और अन्य जीव जंतु साथ में बनाए जाते हैं। अब कचनार के फूल की सब्जी कहाँ मिलती है? तो ये उत्तर प्रदेश में। केरल में केले की फूल की सब्जी बनती है, महाराष्ट्र में सहजन के फूल की सब्जी बनती है और गुलदार जिनिया से रंग बनते हैं, ये याद रखेंगे, गुलदार और जिनिया से रंग बनते हैं, ये भी एक प्रकार के फूल हैं। उत्तर प्रदेश के कन्नौज जिला में फूल से इत्र बनाया जाता है। क्या बनाया जाता है? कन्नौज जिले में फूल से इत्र बनाया जाता है। अब लेसन बारह में देखेंगे कैसे कैसे बदलें घर। अब सोहना गांव कहाँ पे है? हरियाणा में है। घरों के पोतने के लिए मिट्टी के से गोबर मिलाकर पोता जाता है क्योंकि कीट नहीं लगते हैं, ऊपर भी ये देख लिए थे हम लोग। अब लेसन तेरह में चलते हैं, पहाड़ों से समुद्र तक। तो इस अध्याय से कोई क्वेश्चन नहीं बनता है। और लेसन चौदह है बसवा का खेत। इसमें बेलवनिका गांव के बारे में ही ओनली पूछा गया, तो बेलवनिका गांव कहाँ पे है? कर्नाटक है, याद रखेंगे। अब देखिए दोस्तों, इसके पहले जो है कि मैं दूसरा पीडीएफ खोल दिया था तो इसमें थोड़ी सी त्रुटियाँ हो गई थी, बट इस वाले पीडीएफ में मैं इस पीडीएफ को अपलोड कर दूंगा और इसमें यथासंभव प्रयास है कि कहीं गलती न हुई है, लेकिन अगर कहीं गलती हो तो आप उसे इग्नोर करेंगे। अब चलिए देखते हैं सोलह, चूचू करती आई चिड़िया। मेरे इग्नोर करने का मतलब है कि आप जो गलत है उसको गलत मत करिएगा, आप अपने हिसाब से समझ करके करिएगा।
अब देखिए गीजू भाई वधेगा कहाँ के हैं? गुजरात के हैं। अब कलचड़ी चिड़िया, अब देखिए चिड़ियों के बारे में भाई तो ये तो आप ध्यान रखिएगा, चिड़िया से एक क्वेश्चन बन सकता है। और आपको जितने चार पांच प्रकार के चिड़िया हैं ना उनके बारे में सभी के बारे में जानकारी होनी चाहिए। अब कलचड़ी चिड़िया घोंसला नाजुक टहनी पर बनाती है और यह बाल, जड़े, ऊन और रुई से मिलाकर बनाती है। तो कहीं भी अगर नाजुक टहनी पर आपको बाल और जड़ और ऊन और रुई अगर मिल जाए तो समझ लीजिएगा किसका घोंसला है, कलचड़ी चिड़िया का। अब देखिए कौवे अपना घोंसला कहाँ बनाते हैं भाई? तो वो लोहे के तार से बनाते हैं और लकड़ी की शाखाओं से बनाते हैं। कोयल अपना घोंसला नहीं बनाती है, वह कौवे के घोंसले में अंडा देती है और कौवा अपने अंडे के साथ उसके अंडे को भी सेता है। कौवा पेड़ की ऊंची डाल पर घोंसला बनाता है, ये याद रखिएगा। कहाँ बनाता है? ऊंची डाल पर। देखिए कोई भी पेड़ हो, छोटा भी पेड़ है, लेकिन सबसे ऊंची अगर डाल है तो उस पर जो घोंसला रहेगा और लोहे के तार और कांटों से, तो समझ लीजिए, सॉरी लोहे के तार और लकड़ी से बना रहेगा, तो किसका घोंसला रहेगा? वो कौवा का रहेगा, ऊंची डाल पे, ये याद रखेंगे। और वही कहता है कि सबसे ऊंचे पेड़ पे कौन घोंसला बनाता है, तो सबसे ऊंचे कोट पे पेड़ पे चील और बाज अपना घोंसला बनाते हैं। अब देखिए फाख्ता कैक्टस के कांटों के बीच मेहंदी के मेड़ में घोंसला बनाता है। नागफनी जिसे हम लोग बोलते हैं, जिसे आप कैक्टस कह रहे हैं यहाँ पे, तो नागफनी के बीच में वो जो अपना घोंसला बना लेते हैं वो फाख्ता पक्षी होता है। गौरैया घर में या घर के आसपास घोंसला बनाती है या आईने के पीछे, अलमारी और ऊपर, तथा कबूतर भी ऐसे ही बनाते हैं। आप देखे होंगे ज़्यादा कबूतर पटनी वगैरह पे या अलमारी पे या शीशे के पीछे भी बना लेते हैं। गौरी चिड़िया पेड़ों में घर बनाती है। गौरी चिड़िया क्या करती है? पेड़ों पे घर बनाती है। और देखिए दर्जिन चिड़िया, दर्जिन चिड़िया अपनी नुकीली चोंच से पत्ते को सिलकर अपना घोंसला बनाती है। और शक्कर खोरा किसी पेड़ या झाड़ी की छाल पर अपना डाल पर, सॉरी यहाँ पे डाल है, डाल पर अपना लटकता हुआ घोंसला बनाती है। देखिए कभी भी आप देखेंगे तरकुल वगैरह पे, ताड़ के पेड़ पे लटकता हुआ झूला झूला जैसे आपको एक घर दिखता होगा, तो कौन से पक्षी बनाती है? शक्कर खोरा। तो पहले आ, कुछ ऐसे पक्षी देखा करते थे, लेकिन अब फिलहाल सभी पक्षियों की प्रजातियां भी धीरे धीरे खत्म हो रही, तो ये ऐसे घोंसले देखने को नहीं मिल रहे, लेकिन कहीं कहीं ऐसे घोंसले देखने को मिल जाते हैं। अब देखिए वीवर पक्षी के बारे में बात की गई तो ये नर वीवर अपना अपना घोंसला बनाते हैं तथा मादा को जो अच्छा लगता है वो उसी में अंडा देती है, तो वीवर पक्षी की ये खासियत है।
अब देखिए, गाय के आगे के दांत छोटे छोटे होते हैं और पत्तों को काटने के लिए, घास चबाने के लिए पीछे के दांत चपटे होते हैं। बिल्ली के दांत नुकीले होते हैं, जिसे मांस फाड़ने और पकड़ने के लिए इस्तेमाल करती है। सांप के दांत नहीं होते हैं, वो क्या करता है, शिकार को निगल के खाता है। गिलहरी चूहों के दांत हमेशा बढ़ते रहते हैं, वो वस्तुओं को उतरते हैं, उससे उनका दांत घिस जाता है। तो यहाँ पे देखिए गिलहरी और चूहे की बात आती है तो यहाँ पे चूहा पे थोड़ा सा कन्फ्यूज़न लगता है गिलहरी पे, लेकिन यहाँ पे कहीं कहीं गिलहरी सही होता है, तो आप इसको एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। अब चलिए दोस्तों चलते हैं सत्रह नंबर पे क्वेश्चन, सत्रह नंबर के लेसन पे, नंदिता मुंबई में। तो यहाँ से कोई प्रश्न नहीं बन रहा है तो इसको हम लोग शामिल नहीं करेंगे। तो दोस्तों देखिए एक घंटे आठ मिनट समथिंग हो गए हैं इस वीडियो को, और अभी हम लोग लेसन फोर के अट्ठारह पे हैं। तो ये वीडियोस थोड़ी सी लंबी होगी बट बहुत ही हेल्पफुल होगी आपके लिए, तो इसको आप लोग ज़रूर देखिएगा। अगर फ़िलहाल अगर आप लगातार इस वीडियोज़ को एग्ज़ाम से पहले देख लेते हैं तो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाएगा आपके लिए। अब लेसन अट्ठारह में पानी कहीं ज़्यादा कहीं कम। अब नल्लामड़ा कहाँ पे है? आंध्र प्रदेश में। बाजरा गांव कहाँ पे है? महाराष्ट्र में। होलागुड़ी कहाँ है? कर्नाटक। तो ये याद रखेंगे, पानी कहीं ज़्यादा कहीं कम, इस अध्याय से यही सारे क्वेश्चन बन सकते हैं कि नल्लामड़ा कहाँ पे है तो आंध्र प्रदेश, बाजरा गांव महाराष्ट्र, होलागुड़ी गांव कर्नाटक में। देखिए जब ये आप एक बार अगर ncert पढ़ लेते हैं ना तो ये आपसे बोलने की ज़रूरत ही नहीं है, इसको आप देखते देखते आप पहचान जाएंगे कि हाँ कौन सा क्वेश्चन कहाँ से आया। अब लेसन उन्नीस में देखेंगे जड़ों का जाल। मूली, चुकंदर और गाजर आदि क्या हैं? जड़ें हैं। और यहाँ पे थोड़ी सी टाइपिंग में दिक्कत है तो मैं बार बार बोल रहा हूँ, आप उससे अपने हिसाब से देख लीजिएगा। बरगद की लटकती लटकन जड़ें होती हैं। अब देखिए रेगिस्तानी ओक के बारे में यहाँ पे आ गया और यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं, तो रेगिस्तानी ओक को देख लेते हैं। रेगिस्तानी ओक ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। इसके जड़ों के नीचे लोग पाइप लगाकर पानी निकाल सकते हैं। अब लेसन बीस पे चलते हैं, मिलकर खाएं। देखिए बोरा असम में खाए जाने वाले एक चावल का नाम है। अब हमारे यहाँ तो बोरा भाई उसमें अनाज वगैरह रखते हैं जो पकने के बाद चिपचिपा हो जाता है। तो ये बोरा अगर पूछा जाए कि बोरा क्या होता है <laughs> तो उसमें पूछा जा दे सकता है असम का एक चावल है, लोग इसमें सामान रखते हैं। ये इस तरह का ये प्लास्टिक बनता है, बहुत सारे हो जाएंगे, बट बोरा जो है ना असम का खाने वाला एक चावल है। और बिहू त्यौहार का हम लोग मनाते हैं असम में। मिड डे मील की योजना के तरह तहत से एक से आठ तक के बच्चों को खाना देने का प्रावधान किया गया है।
अब इससे ज़्यादा क्वेश्चन नहीं होंगे क्योंकि अब इक्कीस अध्याय पे आ गए, उसके बाद हम लोग तीन को ख़त्म करेंगे। तो मेरे हिसाब से लगभग डेढ़ घंटे में सारा वीडियो ख़त्म हो जाएगा। अब खाना खिलाना, गुरुद्वारे में एक साथ खाना बनाने और खाने को क्या कहते हैं? लंगर कहते हैं। अब देखिए दोस्तों, आपको बता दें कि अगर लेसन, सॉरी कक्षा तीन में जाते हैं तो उससे भी ज़्यादा क्वेश्चन नहीं बनते हैं, जल्दी जल्दी वो भी ख़त्म हो जाएगा। तो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पाँच और चार से ही बने हैं और चार में भी बहुत सारे ऐसे अध्याय हैं जैसे आप देख सकते हैं, लेसन बाईस और लेसन तेईस समथिंग एक एक दो दो क्वेश्चन है। और तेईस में पूछा गया पोचमपल्ली से, पोचमपल्ली राज्य कहाँ है, सॉरी पोचमपल्ली कहाँ है, तेलंगाना में, तो ये याद रखेंगे। अब देखिए ये लगातार वीडियो एक डेढ़ घंटे की बन रही है तो मुझे भी थोड़ा सा हरासमेंट लग रहा है क्योंकि पहली बार इतना लगातार बोल रहा हूँ। तो दोस्तों बहुत ही मेहनत कर रहा हूँ आपके लिए भी और अपने लिए भी, तो आप ज़रूर इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और पूरा अभी तक अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो बहुत बहुत धन्यवाद, अपने दोस्तों में शेयर भी करिए इसको। दूर देश की बात लेसन चौबीस में देखेंगे। अबू धाबी में केवल खजूर के पेड़ मिलते हैं। किसके पेड़ मिलते हैं? खजूर के। अबू धाबी में पेट्रोल पानी से सस्ता होता है, ये याद रखेंगे। अबू धाबी में क्या चलता है? दिरहम चलता है। अब लेसन पच्चीस है, चप चटपटी पहेली। अब देखिए केरल में तेज पत्ता, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, काली मिर्च आदि उगते हैं। लेसन छब्बीस, फौजी वहीदा, लेफ्टिनेंट कमांडर वहीदा प्रीज में ये भारतीय नौसेना में डॉक्टर हैं, ये याद रखेंगे। राजौरी जिला कहाँ है? कश्मीर में है। अब देखिए एक बात ज़रूर आप ध्यान दीजिएगा, अगर आप इस वीडियोस को देखेंगे तो ये आपको और अच्छे तरीके से याद होगा, लेकिन अगर इस वीडियोस को देखने के बाद आपको लगता है कि ncert पढ़ना है या अगर आप पढ़ के इसको देखते हैं तो और भी बेटर हो जाएगा आपके लिए। और मैं बस इसका पीडीएफ दे दूंगा तो आप लोग पढ़ेंगे नहीं, तो आप इस वीडियोस को एक बार देखें, उसके बाद मुझे कमेंट करें, मैं आपको पीडीएफ ज़रूर दूंगा। अब लेसन सत्ताईस है, को, कोशिश हुई कामयाब, लेकिन यहाँ से कोई प्रश्न नहीं बन रहा है। तो अब देखिए, अब हम लोग आ गए हैं कहाँ पे, ये लेसन सत्ताईस ही है, ये चार तक का था। अब हम लोग जाएंगे तीन पे, कक्षा तीन के क्वेश्चन को शामिल शामिल किया गया है। तो आप देख सकते हैं ये है लेसन वन इन्वायरमेंट नोट्स थ्री और ये है कक्षा थ्री का। तो अभी तक हम लोग ने सॉल्व कर लिया है कितना समय, एक घंटा तेरह मिनट में दो अध्याय ख़त्म कर चुके हैं। और ये बहुत ही ईजिली होगा, ये भी जल्दी ख़त्म हो जाएगा क्योंकि आप देख रहे हैं पहले ही लेसन से क्वेश्चन बन नहीं बने हैं। तो इसका पहला क्वेश्चन, सॉरी पहला था डाल डाल पर ताल ताल पर, तो यहाँ से कोई क्वेश्चन नहीं बने हैं। अब लेसन टू चलते हैं, पौधों की परी। देखिए मशहूर कलाकार विष्णु चिचलांकर थे, ये इंदौर मध्य प्रदेश, ये सूखे पत्तों से बढ़िया चित्र बनाते थे। तो ये एक पत्ता है, पत्ते, सूखे पत्ते जो मिलते थे उस पर ये क्या करते थे, बढ़िया नक्काशी करते थे, चित्रकारी करते थे। कौन थे? मशहूर विष्णु चिंचालकर, जो भी हो। अब लेसन थ्री से कोई क्वेश्चन नहीं बन रहा है, लेसन फोर से भी कोई क्वेश्चन नहीं है। अब लेसन फाइव से कुछ क्वेश्चन बनते हैं, उसको देखते हैं। छोटू का घर। अब चूहों में देखने की क्षमता परंतु कम होती है, परंतु सूंघने तथा छूने और स्वाद वाली क्षमताएं बहुत ही तीव्र होती हैं। अब देखिए गांधी जी की डेढ़ सौवीं वर्षगांठ के लिए स्वच्छ भारत मिशन अभियान की शुरुआत की गई थी। तो ये याद रखेंगे, पूछ देगा कि कितने वर्षगांठ पे, तो डेढ़ सौवीं। अब लेसन सेवन ये इंपॉर्टेंट है, हैशटैग कर लीजिएगा, यहाँ से क्वेश्चन आते हैं। खाना अपना अपना। तो देखिए हांगकांग के लोग क्या खाते हैं, सांप सांप खाते हैं। और सांप का ये डिश जो होता है लिंग ह्यू फेन के नाम से जाना जाता है। कश्मीर के लोग सरसों के तेल में मछली खाते हैं, ये पिछली बार 2019 में क्वेश्चन पूछा गया था, मिलान करने के लिए था। नारियल में डली करी करी के साथ उबला हुआ टैपियोका केरल के लोग खाते हैं और इसको अपने आंगन में ही ये लोग उगाते हैं। नारियल के तेल से बनी मछली कहाँ खाते हैं लोग? गोवा में खाते हैं। अब लेसन एट से कोई क्वेश्चन नहीं है। लेसन सेवन, लेसन एट, ये लेसन नाइन है और यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन हो गया होगा टाइपिंग में, तो उसको आप ध्यान मत दीजिएगा, क्वेश्चन पे ध्यान दीजिए। पंख फैलाए उड़ते जाए। अब देखिए मैना झटके से अपनी गर्दन पीछे आगे करती है। देखिए जब झटके से बात आए ना तो आप क्या लगाएंगे, मैना लगाएंगे। देखिए ये क्वेश्चन थोड़ा सा वो पैदा कर रहा है, डिस्ट्रैक्ट पैदा कर रहा है। देखिए आप लोग यार याद रखेंगे, अगर झटके से करेगा तो मैना, अगर काफ़ी हद तक अगर पीछे घुमा देता है तो वो क्या होता है, उल्लू होता है, याद रखेंगे। यहाँ पे देख रहे हैं बादल आए बारिश लाए, यहाँ से कोई क्वेश्चन नहीं है। दस ग्यारह बारह से कोई प्रश्न नहीं है। फिर इसके बाद तेरह में क्वेश्चन कुछ बनते हैं तो उसको देख लेते हैं। अब ब्रेल लिपि जो लोग देख नहीं पाते उनको पढ़ाया जाता है इससे। ब्रेल लिपि को फ्रांस के रहने वाले लुई ब्रेल ने खोजा था और यह छह बिंदुओं पर आधारित है, ये याद रखेंगे। यहाँ पे चौदह पंद्रह और सोलह सत्रह से कोई प्रश्न नहीं है। अट्ठारह से देते देखते हैं, ऐसे भी होते हैं घर, यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। देखिए असम में बारिश बहुत होती रहती है, इसलिए असम में ज़मीन से लगभग दस से बारह फुट ऊंचे घर के घर बांस के खंभों पर बनते हैं। ये अंदर से भी लकड़ी के बने होते हैं। अब देखिए मनाली के बारे में बात की गई तो मनाली में भी बारिश तथा बर्फ पड़ती है, इसलिए यहाँ के घर पत्थर तथा लकड़ी के बनते हैं। यह पहाड़ी क्षेत्र है। और देखिए मनाली के जो घर होते हैं ना थोड़े से ढलवे होते हैं।
छत उनकी अब और लकड़ी के बने होते हैं। राजस्थान में गर्मी ज़्यादा होती है, इसलिए यहाँ के घर मिट्टी की मोटी दीवारों को मिट्टी से पोत कर सुंदर बनाया जाता है और छतों को कटीली झाड़ियों से ढका जाता है। उन्नीस से कोई प्रश्न नहीं बन रहे हैं। बीस से एक क्वेश्चन बनेगा आपका बूंद बूंद से, तो बावड़ी राजस्थान में कुएं को बोला जाता है, ये मैं पीछे भी बता चुका हूँ। अब इक्कीस बाईस तेईस से कोई प्रश्न नहीं है और चौबीस से यहाँ पे जीवन का जाल, और ये जीवन का जाल और ये लेसन सॉरी कक्षा तीन का लेसन चौबीस और ये लास्ट है और वीडियो की लास्ट क्वेश्चन है। और इस क्वेश्चन में भी कोई दम नहीं है क्योंकि आप सभी को पता है कि ईंट जो होती है किससे बनती है, पानी और मिट्टी से मिलाकर बनती है। और मिट्टी हमें कहाँ से मिलती है, ज़मीन से मिलती है। तो आशा करते हैं कि दोस्तों ये CTET का पर्यावरण के नोट्स जो एक से पाँच तक ncert पैटर्न के हैं, ये आपको एक ही वीडियो में निचोड़ मिल गया है, आपको समझ में आया होगा। अगर दोस्तों आप वीडियो लास्ट तक देखें तो कमेंट करके आप ज़रूर बताएं कि हम लास्ट तक देखें और बहुत ही अच्छा लगा अगर आप लास्ट तक देखें तो। अगर आप लास्ट तक भी नहीं देखें तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। और आशा करते हैं कि दोस्तों ये वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा। अगर इस तरह के CTET के पर्यावरण के नोट्स अगर आपको चाहिए तो आप कमेंट करके बताएं। इस तरह आप पूरी वीडियो देखेंगे तो आपको अच्छे तरीके से समझ में आएगा। और अभी तक अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियोस को दोस्तों लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।